जब एक इंसान की जो ambitions हैं वो बहुत जादा बढ़ जाए तो वो कुछ ऐसा कर डालता है जो उसे नहीं करना चाहिए वो अपनी ambitions में इतना डूप जाता है कि उसे पता है नहीं रहता कि क्या अच्छा है और क्या बुरा है यहीं कहानी है हमारे आज के प्ले हैं Macbeth की Macbeth प्ले जो कि William Shakespeare ने लिखा है यह उनकी four tragedies में से एक tragedy है great tragedy जो William Shakespeare की कही जाती है उन में से यह एक है वोती है अच्छा प्ले है यह एक five act प्ले है यह publish हुआता 1606 में और अगर इसके source की बात करें तो William Shakespeare ने जो source लिया है वो Raphael Holnesset की chronicles से जो है इसका source लिया गया है और supernatural power जो है वो ली गई है discovery of witchcraft से या फिर James first की जो terminology है वहाँ से यानि कि जो supernatural power William Shakespeare ने इस play में दिखाई है उसका source उन्होंने discovery of witchcraft से लिया है और एक book है King James first की demonology इस play का जो full title है वो है the tragedy of Macbeth जैनरे की बात करें तो यह tragic drama है और इसकी setting Scotland और England में हुई है theme, ambition, ambition इसकी main theme है बाकि इसमें fit दिखाया जाता है कि किस तरह से जो है इनसान का fit बदलता है भागे किस तरह से उनका बदलता है और violence भी इसमें देखने को मिलेगा character list चलिए अब character list पर देख लेते हैं सबसे पहला और सबसे बड़ा नाम जो इस play में आता है that is Macbeth इसके उपर ही जो है यह play बनाया गया है यह एक Scottish nobelman है the Thane of Glam है यह पहले जो है यह Glam का थेन था लेकिन बाद में इसको Thane of Powder बना दिया जाता है क्योंकि इसने बहुती bravery से जो battle लड़ा होता है और फिर बाद में जो है यह अपनी ambitions के चलते जो स्कोटलैन के राजा होते है King Duncan उनको मार कर वो स्कोटलैन का राजा भी बन जाता है Lady Macbeth Macbeth की wife है Macbeth से ज़्यादा ambitious है और वो ही Macbeth को insight करती है वो ही Macbeth को भरकाती है कि तुमें King Duncan को मार देना चाहिए Macbeth हाला की करते हुए इसमें हिचकिचाता है लेकिन Lady Macbeth जो है उसको फिर कायर बलाती है और उसको मतलब insist करती है कि तुझे तुमें यह काम करना ही है और इसलिए शायद Lady Macbeth को इस प्ले की फूर्ट वीच भी कहा जाता है और बाद में जो है वो पागल हो जाती है और वो बहुत ही despair हो जाती है और वो suicide भी कर लेती है King Duncan जो है स्कोटलेंड के राजा है और इनके दो बेटे हैं माल कोलम और डोनल बैन Macbeth जो है King Duncan को मार देता है King Duncan एक अच्छे राजा है प्रजा उनसे प्यार करती है और वो Macbeth को अपने बेटे की तरह ही मानते है Macbeth को बहुत प्यार करते हैं तो इसलिए वो कभी ऐसा सोच भी नहीं सकते थे कि Macbeth ऐसा उनके साथ कर सकता है नेक्स्ट केरेक्टर बैंको बैंको भी एक स्कोटिस नॉबल मैन है Macbeth की तरह ही ये एक जनरल है और Macbeth का फ्रेंड भी है उसके एक बेटा है फ्लीन्स और Macbeth नहीं जो बैंको का मर्डर कराया था प्योकि इन दोनों को ही भविश्यवानी हुई थी इन दोनों के लिए कि Macbeth जो है स्कोट्लेंड का राजा बनेगा और बैंको का जो पुत्र है वो बाद में जाकर स्कोट्लेंड का राजा बनेगा तो इसलिए Macbeth को डर होता हे कि कहीं ऐसा सच में ना हो जाए तो इसलिए वो बैंको जो हैं। मैगडफ, मैगडफ भी एक स्कॉर्टिस नॉबल मैन है और वो थेन ओफ फाइफ है उसकी एक वाइफ है लेडी मैगडफ उसको कहा जाता है तो मैगडफ और लेडी मैगडफ ये दो केरेक्टर है लेडी मैगडफ का ज़्यादा रोल इसमें नहीं है और जो मैगडफ है उसक तड़ो से कि अबिशुक्छ नंपारी कि अच्छे को को अगरेख वह तो पिर तो मैगडफ को बिल्कुल रखेले मैगबेट कुम ननीवरीच क मैदाता से उनीड हे वो दोनों को भी मार दे लेकिन बाद में जो मैल कॉलम है वो बार्मी जो है वो बनाता है कि इंगलेस आर्मी वो बनाता है और बात में वो मैकबध पर अटेक करता है और उसको जो है वो ऑफरो कर देता है और थ्रों जो है वर दुबारा से अपना पा लेता है ठीं जान कि मैंपोर्टेंट ग्रॉल हैं मैकबध के प्ले में निभाति है क्योंकि यहीं जो है हर ज़एंग की जड़ होती है एक तरह से यही Macbeth को बताती है कि तुम स्कोट लैंड के राजा बनोगे जिससे Macbeth में Ambitious आ जाती है और इनी से जो है स्टार्ट होता है हमारा प्ले भी प्ले के स्टार्टिक में हमें थ्री विची से दिखाई जाती है इसके अलावा कुछ और है जो माइनर केरेक्टर है जैसी फ्लीन New South China ये लेड़ी मैकडव मैक डफ कि वाइफ है यंग मैकडव मैकडव का सन है और ले नोक्स रोज एंजिस यह स्कॉटिस नोबेल मैं है और मर्डर्रस फ्लीन का ये प्लटार्ट मैंक्डर्स मैकडविट रेख है ताकि वह मैकडवा सके और पोर्टर है पोर्टर्भी जो ह गार्डियन्स है वो मैकबेट के गेट के और यह अपर जो है कॉमिक रिलीफ का रोल पार्ट करते हैं एक ही केट है यह गोड़ेस ऑप विच्छिस है जो विच्छ होती है उनकी गोड़ेस यह है और जो एक जेंटल मुमेन है वो लेडी मैकबेट की अटेंडेंट है इनके अलावा जो है सीवाड है एक सीवाड जो है एक इंगलिस लोड है यह और यह सीवाड सीवाड का सन है किंग एडवर्ड है यह इंगलेंड का किंग है और वो कहते हैं कि वो इतना सेंटली था इतना सेंटली था कि अगर वो किसी को छू ले तो बिमारी ठीक हो जाते थी यानि कि अधि कोई बिमार हो और वो राजा उसको चूले तो उसके बिमारी ठीक हो जाती है। एक कैपटन है, ये कैपटन स्कॉर्टिस आर्मी में हैं एक सीटन है, ये मैगबेथ का है, एक ऑल्डव मै्न है, ये कोट्र कोईखता है, उस रात की मैझबेथ दंकन को मर्डर करता है एक English doctor है और एक Scottish doctor है assigned to pure Lady Macbeth Lady Macbeth को ठीक करने के लिए जिनको assign किया जाता है अगर famous scene की बात करें तो इसमें आपको देखने को मिलेगा एक gun powder plot, porter scene, sleep walking scene और witch's prophecy sleep walking scene Lady Macbeth के उपर है एक Lady Macbeth जो है इतनी परेशान वो हो जाती है इतनी उस mentality जो है उसकी disturb हो जाती है कि वो नीद में भी चलने लगती है porter scene comic relief के लिए आया है और witch's prophecy तो है इसमें में और कुछ oppression भी है oppression यानि कि कुछ चीजे जो दिखाई जाती है imagination में यह जो है witch दिखाती है Macbeth को पहले सबसे पहले an armed head एक armed head जो है Macbeth देखता है और यह Macbeth को won करता है कि उसे जो है Macduff से बचके रहना पड़ेगा फिर वो देखता है एक blood covered child एक बच्चा जो कि खून से covered है और यह Macbeth को यह assure दिलाता है कि वो किसी भी ऐसे इनसान उसे नहीं मार सकता जिसमें कि मा की कोक से जनम लिया हो यानि कि नॉर्मल बर्थ वाला कोई भी इंसान मैंक को नहीं मार सकता फिर थर्ड एपरेशन में वो देखता है एक round child holding a tree यह Macbeth को बताता है कि अगर वो केवल तभी मर सकता है यानि कि Macbeth जो है केवल तभी हार सकता है या तभी मारा जा सकता है अगर बिर्णम के जो वुड है यानि कि जो बिर्णम का जंगल है वो दंसीनें हिल पर आ जाए यानि कि वो जो है बिर्णम का जंगल है वो चल कर दंसीनें हिल पर आ जाए फूर्थ फूर्थ एप्रिशन जो मैकबेट देखता है उसमें वो देखता है वो आठ राजाओं को जिनके सिर्पर क्राउन है हातों में राजगंड है और उसके पीछे पीछे जो है एक बैंको की आत्मा आ रही है जिसके हात में गलास है तो यह जो है वो भवशेवाने सच क सबस्किंद गरिट भाराब करनें गरिए मेंगिया से बैंको की वो एक बैंकी कह रही है कि जो है जो है यह ill ש साथ सीन में सबसे ज़्यादा इंपोर्टेंट जो है वो है विच इसकी प्रोफेसी यानि कि विच जो प्रोफेसी करती है और फिर सेकिंड एक्ट आता है जिसमें चार सीन है इसमें आपको फ्लोटिंग डेगर देखने को मिलेगा जो कि मैग बेद देखता है अपनी इमेजि इस प्ले का लास्ट एक्ट जिसमें आठ सीन है टोटल और इसमें जो है फेट विक्टोरियस यानि की भागय जीतता है और मैग बेद हार जाता है और मैग बेद की डेथ हो जाती है तो यह तो इंपोर्टेंट फेक्ट से इस प्ले के तो चलिए प्ले स्टार्ट करते हैं बादल कर जो है करज रहे हैं बिजली चमक रही है और तब ही वहाँ पर जो है त्री विचिस आती है अब जो फर्स्ट वीच है वो बोलती है वैंस एल वी त्री मीट अगीन की हम दोबारा कब मिलेंगे इन थंडर लाइटनिंग और इन रेन हम कब मिलेंगे जब थंडर हो लाइटनिंग हो या फिर रेन हो यानि कि जब बादल कडगडा रहे हो बिजली चमक रहे हो पानी वरस रहे हो क्या हम तब मिलेंगे तो सैकंड विच कहती है वें दा हरली बडली इस तन वह बैटल इस लोज्ट एन वोड है कि जब जो यह यूद का जो हरली वडली जो पर थर्ड जो है विच वो कहती है that will be the era that will be era the set of sun कि ये तो सुरज में से पहले ही हो जाएगा ये तो साम से पहले ही हो जाएगा फर्स्ट विच कहती है कि where the place कि कौन से स्थान पर हम मिलेंगे तो सेक्ड विच कहती है upon the heat कि उसी उजार स्थान पर थर्ड विच लेयर टो मिट विद मैगबेथ तो अब यहाँ पर मैगबेथ का नाम आता है तो तीसरी विच कहती है कि अच्छा वाँ तो हमें मैगबेथ भी मिलेगा ना फर्स्ट विच कहती है I come grey malkin यानि कि उसे पीछे से कोई जो है पुका रहा है तो वह कहती है कि grey malkin मैं आ रही हो और सेक्ड विच कहती है paddock calls कि paddock जो है वो मेरे पीछे पुका रहा है पैड़ोग जो एक मैंडग है मैंडग का नाम है पैड़ोग यहां पर फिर थर्डविच कहती है कि अब बस एक किशन में हम आते हैं फिर सभी जो है जो जो से बोले लगते हैं कि fair is fair, is fair, over through the fork and flick the hair यह light कुछ important है आपर यह जो है exam में पूछी भी जाती है कि यह कौन से play की है तो वो कहते हैं कि fair is foul and foul is fair यानि कि जो दूसरों के लिए अच्छा है वो हमारे लिए बुरा है और जो दूसरों के लिए बुरा है वो हमारे लिए अच्छा है होवर, thrower, the fork and flitty hair यानि कि जिसे वो बुरा सबचे घरना करते है वो हमारे लिए अच्छा है आओ चले तो यहां से जो है वो exit कर जाती है और यहां पर यह जो है first scene भी खतम होता है Macbeth का first scene यहां पर खतम होता है Act first का second scene पर अब हम चलेंगे Act first का second scene है वो शुरू होता है forest के निकिट एक शिविर है और यहां पर जो है समराट जो यहां के डंकन है जो राजा डंकन है वो बैठे हुए है और उनके दोनों बेटे भी होने के साथ है मैलकॉम भी और डोनल बेन भी तभी जो है एक एक मतलब वहाँ पर एक दूत आता है और वो खून से बिगा हुआ एक सर्जेंट भी वहाँ पर आता है यानि के एक सिपाई जो के खून से बिगा हुआ है तो डंकन जो है उससे पूछता है कि ये कौन है तो बॉलकॉम कहता है कि ये तो वह सर्जेंट है एक वफादार सैनिक है जिसने एक बार जो है मुझे बचाया भी था तो sergeant फिर जो मतलब वी कहते है तो यूद से आया है तो dंकन उसे पूछते हैं कि यूद का क्या हाला है तो sergeant कहते हैं कि अभी नहीं कहा जा सकता दोनों जो सेना हैं वो आपस में अभी लड रही है लेकिन वो हैपर macbeth जो है बहुती अच्छे से लड़ा है उसने पूरी सेना को हराने के क्षमता रखता है वो पूरी सेना पर भारी पढ़ रहा है तो यहाँ पर डंकन बहुत कुश होते है और यहाँ पर ही जो डंकन को पता चलता है कि जो थेन ओफ कॉडर था उसने बगावत कर दिया यानि कि उसने जो है किन डंगन का साथ नहीं दिया है बलकि वो दुस्पनों से मिल गया है तो यहाँ पर जो है डंगन कहते हैं कि उसको मार दिया जाए यानि कि जो थेन ओफ कॉर्डर है उसको मार दिया जाएगा अब वो थेन ओफ कॉर्डर नहीं रहेगा तब ही वहाँ पर एक और जो है एक और दूद आता है और हो कहता है कि हमारी जो है विजय हुई मैगबेट ने जो है दुस्पनों को हरा दिया है और हमारी विजय हो गई है दंकन बहुत कुछ होता है इसको जो है और मैक बेद को उसके पाद कर से समानित के जाएगा तो यहाँ पर जो है? scene second खतम होता है अब हम scene third पर पहुचते है act first scene third start होता है हमें पिर से वही उजारगो में दिखाई जाती है जो हमें act first scene first में दिखाई गई थी तीनों डायन वहाँ पर आ गई है अब वापसने बाते कर रही है तब ही उन्हें आवास सुनाए देती है नकारे की तो उसमें से विच कहती है कि देखो नकारा बज रहा है और देखो मैकबेट भी आ रहा है वो दोनों जो है दूर से मैकबेट को देख लेती है तब ही जो है वो आपस में हाथ पकड़ कर नाचने लगती है और वो जो है नो बार चक्कर लगाती है इसके बाद हमें देखा जाता है मैकबित और बैंको को मैकबित कहते है कि So foul and fair a day I have not seen ये भोती जो है important line है तो वो कहते है कि इतना बुरा और इतना अच्छा दिन मैंने अपने जीवन में कभी नहीं देखा तो फिर बैंको कहते है कि forest यहां से कितनी दूर है और फिर तबी जो है वो उन witches को देखती है तो वो कहते है कि पतले और अजीब से कपड़े पहने हुए कौन है बैंको कहता है कि ये कौन है ये तो प्रत्वी पर रहने वाली प्रानी हो जैसे तो नहीं लगती लेकिन फिर भी प्रत्वी पर है फिर वो उसे पूछ से कि क्या तुम कोई जीवित प्रानी हो या कोई ऐसी चीज हो जिस पर मुनिश्य को शक करना चाहिए और वो पूछ से कि जैसे तुमने अपनी फटी हुई उंगली अपने होट पर रख लिया है उससे मालूम होता है कि तुम मेरी बात तो समझ रही हो अवश्य ही तुम कोई इस्तरी हो लेकिन तुम्हारी धारी देखकर मैं कैसे कहूँ कि तुम इस्तरी हो यानि कि हापर जो हमें उन विचिस की एक तरसे इमेजिनेशन इमिज दिखाए जाती है मैकबित फिर उसे कहता है कि तुम बोल सकती हो तो बोलो कौन हो तुम फिर पहली डाइन जो है जो पहले विचे है वो बोलती है कि ओ कावडर के थेन मैकबित पहली जो विचे से वो बोलती है कि तुम्हारा स्वागत है मैकबित ओ ग्लेमिस के थेन क्योंकि उस टेंड जो Macbeth थे वो Thane of Glems थे तो वो कहती है कि All Hail Macbeth Hail to the Thane of Glems तब ही Second विच कहती है All Hail Macbeth Hail to the Thane of Cauder यानि कि Thane of Cauder के नाम से वो से बुलाती है तब ही Third विच बुलती है All Hail Macbeth That's All Be King Hereafter कि तुम जोह समराट बनने जा रहे हो तब ही बैंको कहता है कि बैंको उनसे कहता है Macbeth से कि अच्छ अच्छ अच्छी बाते सुनकर आप इस तरह बेचेन होकर डर क्यों रहे हो तब ही वो डाइनोसे कहता है कि मेरे बारे में भी कुछ बताओ अगर तुम Macbeth का भुश्य बता रही हो तो मेरा भी पुश्य बताओ कि क्या होगा तब पहले डाइन कहती है हेल सैकिन कहती है हेल थर्ड कहती है हेल यानि कि स्वागत है स्वागत है फिर फिर स्ट विच कहती है कि मेंगबेथ से कम और उसे अधिक भी सैकिन जो विच है वो कहती है not so happy yet much happier तुम कभी नहीं होगे लेकिन तुमारे जो पुत्र है वो समराथ होंगे इसलिए मैकबित और बैंको तुम दोनों का हमारी और से स्वागत है तब मैकबित उसे कहता है कि तुम जूट बोल रही हो मुझे पता है कि मैं ग्लेम्स ओफ थेन बना दिया गया था जब सेनेल की प्रत्य हुई थी लेकिन काउडर का थेन में कैसे बन गया वो जो काउडर का जो थेन था वो तो अभी जिवित है और फिर समराठ होना नहीं नहीं ऐसा नहीं हो सकता है मैं तो इसकी कलपना भी नहीं कर सकता इसी तरह काउडर का थेन होना भी मेरे विश्वास से परे की बात है तो उसे बुस्ते कि तुम ऐसा कैसे कह रही हो लेकिन वो जुडायने है जो विचिस थी वो कुछ नहीं कहती और वो तीनों वहां से चले जाती है इसके बाद हम देखते हैं कि वहाँ पर एक जो है एक दूत आता है जिसका नाम रोस है और वो रोस जो है वो पैकबत का स्वागत करता है और वो कहता है कि तुमारे विजय की सूचना जो है हमें मिल गई है और हमने यह भी पता चला है कि तुमने अपनी जान कि बाजे लगा दी थी तो जो राजर नंगण है वो तुमसे बहुत खुश है और राजर नंगण ने हमें इसलिए भेजा है कि हम उनकी और से तुम्हें धरनेवाद दे और और तुम्हें जो है थेन ओफ कॉडर भी बना दिया गया है तो इस बात को जो मेकबेथ सुनता है तो उसे बड़ा ही आश्चरे होता है और वो कहता है कि कॉडर के थेन तो अभी जीवित है तो फिर तुम मुझे ऐसा क्यों कह है यह तो जो दूसरा जो एक और दूट उसके साथ आया था एंजिस वो कहता है कि अवश्य था अभी तक भी जीवित है पर उसे मृत्यों सुनाया जा चुका है और अब वो जीवित नहीं रहेगा और आपको जो है थेन ओफ कॉडर बना दिया गया है मैकबेथ सोचता है कि जो मतलब विचिस ते प्रोफेसी की थी वो तो सच हो गई है सेक्ट प्रोफेसी भी उनकी सच हो गई है तो क्या थर्ड प्रोफेसी भी उनकी सच होगी और यहां से ही मैकबेथ की अंदर एंबिशन आने लगती है तब हमें सीन फोर्थ दिखाया जाता है फोर्थ फोरेस मे खुलता है जहांपर की पैलेस में एक कमरा है और बाजे बज रहे हैं क्योंकि मैकबित आ रहा है जीत कर डंकन जो है अपने दोनों बेटे और लैनेक्स और और भी जो अनुचर्स है उनके साथ परवेश करता है फिर डंकन पूछता है कि क्या काउडर को मिर्तुदंड मिल यहांपर जो है डंकन एक बात कहता है वो कहता है कि there is no art to find the mind's construction in the face he was a gentleman on whom I built an absolute trust यानि कि वो यह कहता है कि इस पूरे संसार में ऐसी कोई भी कला नहीं है जिससे मुनचरे के अंदर के सारे भाव उसका चेहरा दिखा कर मालू हो सके और वो तो बहुत ही योग्या और सज्जन था वो काउडर और हमें तो उस पर पूरा विस्वास था तो यहांपर हमें एक और बात पता चलती है कि डंकन की जो यह बात है यह आगे भी जाकर सच होगी क्योंकि मैकबेथ की चेहरे से भी नहीं उन्हें पता चलता कि उसके मन में क्या चल रहा है और मैकबेथ पर भी वो बहुत रिस्वास करते थे तबी जो है वहाँ पर मैकबेथ, बैंकू और वो जो दोनों दूत, रोस और एंजेस थे वो चारों वहाँ पर आते हैं, डंकन उनका स्वागत करता है, बहुत खुश होता है और डंकन यहाँ पर कहता है, I have begun to plant the and will labor to make the full of growing यानि कि वो मैकबेथ से कहता है कि मैंने जो पोधा लगाया था अब हम उसे फलता फूलता देख रहे हैं और हम इसे ऐसे ही फलता फूलता देखना चाहते हैं और फिर वो बैंकों से कहता है कि तुम भी जो है कम परसंसा क्या दिकारे नहीं हूँ, तुमारे जो सेवाएं वो भी अमूले है आओ फिरो और वो जो है उन दोने को गले से लगा लेता है फिर इस dziरी बाट डंगन कहते हैं कि चलो यहां से इंवरनिस की ओर चलते हैं हम वही पर जाकर तुम्हें और भी ज़ादा मतलब तुम्हारी पर संसा करेंगे मतलained यह वो डंकन जो कह रहे हैं कि Resistance के यहां जाने के लिए कह रहे हैं लेकिन Advanced कहते हैं कि मैं चाहता हूं कि मैं पहले चला जाओं। और आपके स्वागत की तैयारी करऊ। और आपके आने की सूचना सुनकर मेरी जो वाइफ है वो भी बहुत जादा प्रशन होगी तो मुझे जाने की आग्या देजिए. तो डंकन जो है उनको आग्या दे दे दा है और मैकबेथ वहाँ से चले जाते हैं. लेकिन यहाँ पर एक बात और होती है यहाँ पर जो है जो किंग डंकन थे वो अपने बड़े बेटे माल कोलम को जो है अपना उत्रादिकारी भोशित करते हैं तो फिर मैकबेथ फिर सोच में पढ़ जाता है यहाँ पर कि जो विचिस ने बवश्यवानी कीती वो सच कैसे और यहाँ पर दिखाते हैं कि मैकबेथ जो है वो अपने अमबिशन्स पर कंट्रोल नहीं पा रहा है वो अपने मनी मन में उलजा हुआ है अपने इनर थोट्स में उलजा हुआ है और वो सोच रहा है कि ऐसा कैसे होगा तब ही फिर हम देखते हैं एक्ट फरस्ट सीन जो है आता है और यहाँ पर हम जो है फरस्ट टाइम लेडी मैकबेथ को देखते हैं लेडी मैकबेथ एक लैटर पड़ रही है जो मैकबेथ ने उसे बेजा था और मैकबेथ ने जो है उसमें उसे बताया था कि हमने किस तरह से जो है सक्सेस मिली है हमने किस तरह से जीत हास और साथ ही वो जो है उन जो विचिस थी उनकी बविश्यवाने के बारे में भी बता देता है इसे पढ़कर लेडी मैकबेट के अंदर भी एमिशन जाग जाती है और वो जो है अपने आप से बाते करती है वो कहती है कि तुम ग्लेम्स के जो थेन थे वो तो पहले ही थे और अ कुछे डर है कि तुम्हारा जो सभाव है वो बहुती सरल और उद्दार है और यह जो है तुम्हें अपने जो तुम्हारा भाग के है उसके निकट सिग्रिता से पहुचने नहीं देगा तुम महान तो होना चाहते हो महत्वा कांक्षा भी तुम्हारे रग रग में समाई है लेकिन बिना किसी तरह का पाप्त की उसे प्राप्त करना चाहते हो जो कि impossible है जो कि possible ही नहीं है जिसको पाने के लिए तुम इतने ललाइत हो जैसे अंध तक पुवित रहकर और उसे तुम जो है अंध तक पुवित रहकर ही प्राप्त करना चाहते हो किसी तरह का जूट भी नहीं बूलना चाहते और आनन भूगरा चाहते हो उस वस्तू का जो धुकी और बेमानी से प्राप्त हो सकती है तो यहाँ पर जो हम लेडी मैगबेट की अंदर की कुर्यालिटी को देखते हैं देखते हैं कि वो कितना ज्यादा मतलब क्रुएल है और कितनी ज्यादा जो है उसके अंदर बुराईया भरी हुई है वो कह रही है कि मतलब जो उसका बती है वो बहुती सरल सभावका है और वो कोई गलत काम करेगा है नहीं लेकिन लेडी मैकबेथ यहां कहती है कि अगर हम कोई गलत काम ही नहीं करेंगे तो फिर हमारे ambition पूरी कैसे होगी हमारी जो भवश्यवानी है वो पूरी कैसे होगी इसके लिए तो कोई न कोई गलत काम करना ही हमें पड़ेगा अब यहां पर एक दूत आता है और वो दूत लेडी मैकबेथ से बताता है कि जो समराट है वो आरहे है और जो हमारे थेन OF order है यानि कि जो मैकबेथ है वो भी आरहे है लेडी मैकबेथ कहती है कि ठीक है मैं उनके स्वागत की तयारी करती हूँ यहांपर लेडी मैक्ट के अंदर ambition जाग जाती है कि जब डंकर यहांगे तो हम उनको मार देंगे तो इसलिए जो है वो खुश हो जाते हैं कि जो अच्छा है कि डंकर यहांपर आ रही है तब हैं वहापर मैक्ट आते हैं और लेडी मैकट उत का स्वागत करती है फिर वो दोना आपस में बाते करने लगते हैं तब लेड़ी मैगबेट जो है उनसे अपनी इच्छा जाहिए करती है कि जब जो यहाँ पर आएंगे अगर वो यहाँ पर आए और वापस ही न जाए तो हाला कि मैगबेट इस बात पर जो है पहले तो एगरी नहीं करता लेकिन लेड़ी मैगबेट जो है बार बार उसे यही बाते कहती है तो मैगबेट कहता है कि ठीक है इस विसे पर फिर बात करेंगे और उसके बात जो है यहाँ पर हमें दिखाया जाता है सीन सिक्स सीन सिक्स मे हम देखते हैं कि जो डंकन है जो मतलब कराज़ा डंकन थे वो अपने बेटे मैल कॉलम और डोनल बैन, बैंको लैनोक्स और मैकडफ जो एक थेन है रोस और अंजिस जो कि दूट थे उनके साथ वे परवेश करते हैं और वो देखते हैं कि ये महल कितना सुन्दर है लेड़ी मैकडफ उनका स्वागत करने के लिए आती है किंग डंकन कहते हैं कि थेन ओफ कोडर कहा है तो लेड़ी मैकडफ कहते हैं कि वो अभी आ रहे हैं डंकन कहते हैं कि हम आज रात आपके हाँ पर महमान बन कर रहेंगे तो लेड़ी मैकडफ कहती है कि हम तो आपके सेवक हैं हमारा जो तन मन्धन है सब कुछ आपका ही है हमारे संपती जो है आपकी कृपा का ही तो फल है तो उसका हिसाब भी तो अभी आपको चुकाना होगा महराज तो इसलिए जो है मतलब यहाँ पर लेड़ी मैकबेट डंकन को अपनी बातों में फसा लेती है यहाँ पर सीन 6 खतम होता है सीन 7 स्टार्ट होता है अभी फर्स्ट जो है एक्ट वही चल रहा है सीन 7 यहाँ पर स्टार्ट होता है मैक बेट का महल हमें दिखाया जाता है जो कि जगमगा रहा है सहनाया हमाँ पर बज रही है तो यहाँ पर मैक बेट सोच कह रहा है कि अगर यह काम मुझे करना ही है तो क्यों ना मैं इस काम को जल्दी कर ढालू यदि इस एक खून में हाथ धोने से वे सारे प्रिनाम रुक सके और हमें सफलता मिल सके तो जो है हमें ऐसा कर देना चाहिए यारि कि यहाँ पर मैक बेट वो भी इस बात से एगरी हो जाता है जो कि लेडी मैक बेट ने कही थी लेकिन उसका जो मन है अभी भी डोल रहा है कि करना चाहिए या नहीं करना चाहिए तब ही वहाँ पर लेडी मैक बेट आती है लेडी मैक बेट से जो है वो पूछ लेगी क्या समाचार है तो लेडी मैक बेट कहती कि उन्होंने खाना खा लिया है जरा सोचो तो कि समराट ने मुझे अभी अभी इतने उचे पदों से सम्मानित किया है कितने पवित्र विचार हैं उनके हर्दे में मेरे लिए मैं उसका खुन नहीं करना चाहता लेकिन लेडी मेकबित कहती है कि क्या तुम्हें राज्जा नहीं बनना लेडी मेकबित मेकबित को बहुत सारी चीजे कहती है वो कहती है कि तुम तो बिल्ली के तरह हो जो पाने में पड़ी मचली तो खाना चाहते हो पर अपने पैर उस पाने में भीगोना नहीं चाहते मेकबेट उसे कहता है कि तुम चुप हो जाओ जादा मत तुम बोलो मैं परातना करता हूँ कौन कहता है कि मैं कायर हूँ इस प्रत्वी पर रहने वाले एक प्रूस में जितना सास होना चाहिए वेपरते काम करने के लिए मेरी रगों रगों में है कौन है ऐसा जो मुस्से अधिक महत्पून कारे कर सके तो फिर लेडी मेकबेट कहते है फिर तुम यह क्यों नहीं कर रहे हो मेकबेट फिर भी डरा हुआ होता है वो कहते है कि अगर हमारा सडियन पूरा नहीं हुआ तो तो लेडी मेकबित केती है पूरा नहीं हुआ क्यों नहीं पूरा होगा अगर हम अपने सहाथ से कोई काम करें तो हम कभी ऐसा फल नहीं हो सकते जब ये डंकन सो जाएगा तो अपने दिन बर की यातर के ठकान के कारण मुझे विस्वास है कि वो जल्द ही गहरी नेंद में होगा तब मैं उसके सैनगार के जो दोनों अधिकारी होंगे उनको मैं सराब पिलाकर ऐसा कर दोंगी कि वो अपने मस्दिस पर काबू नहीं नहीं रख पाएंगे वो सराब के नसे में खो जाएंगे और फिर हम अपना काम कर लेंगे और इन दोनों जो अपना जो हमारा हम डंकन को मार देंगे और फिर उसका जो इलजाम है इन नसे में चूर पड़े अधिकारियों के उपर लगा देंगे मैगबेट भी हाप रेगरी कर लेता है कि ये सही है अगर हम उनके जो है जो दोनों अधिकारे जो डंकन के रूम में होंगे अगर हम उनके दाग भी लगा दे और उनके कटार से हम ये काम करें तो ये समझा जाएगा कि ये खुन उन्हों नहीं किया है लेड़ी मैकबेट कहते है कि हाँ और इसे जूट भी कौन मानेगा और खासकर जब जब हम उसकी मृत्वी पर खूब रोएंगे और इधर उधर चिलाएंगे पुकारेंगे तो मैकबेट जो कहता है कि ठीक है फिर अब मैं पूरी तरह द्रड हूँ और जितना भी सहास और पूरूस मेरे रगों में है उसे इस खत्रना कमों में लगा दूँगा फिर वो अपनी वाइप से कहता है कि जाओ और अपने इस सुन्दर चेहरे पर ब्राउटी हसी हस कर संसार को धुका दो यानि कि तुम जाओ और मतलब अपने आपको खुश दिखाओ तो यहां पर फिर्स्ट एक्ट खतम होता है फिर्स्ट एक्ट में हमें दिखाया गया है कि किस तरह मैकबेट अपने मतलब कन्फिक्ट उसके अंदर चल रहा है मतलब वो इसा करने के लिए जो हां ठीक है अब हम ऐसा करेंगे हेलो and welcome back to my channel हम लोग एक बेत पड़ रहेते act first हम complete कर चुके है चलिए देखते हैं act second act second में क्या होता है act second scene first ये जो scene है, ये ओपन होता है inवरनेस में inवरनेस मतलग जो city है skotland की जहांपर की मैक बेत का कैशल है और duncan और उनके बाकी साथी जो वहाँ पर आये थे रात बिताने के लिए अब जो है रात का समय है राजा डंकन सो चुके हैं और मैकबित और उसकी वाइफ ने जो है प्लैन किया है उनको सोते हुए मारने का तो इसलिए जो है अब बहार का जो है दिर्शे दिखाया गया है इन्वरनेस में जो मतलब जो कैसल है मैकबित का उसके जो बहार है वहाँ पर जो है बैंको अपने बेटे फ्लीन्स के साथ है और वो दोनों जो है बाते कर रहे हैं आपस में वो यहाँ पर जो है रात की बात कर रहे हैं कि क्या समय हुआ होगा और फिलिंस कहते हैं कि मैंने नहीं देखी क्लोक को, मैंने घड़ी को नहीं सुना लेकिन फिर भी वे अंदाजा लगाते हैं कि शायद बारा से उपर हो चुके है इसके बाद बैंको और फिलिस बाते कर रहे होते हैं तब भी वहाँ पर मैकबेट आता है अपने सर्वेंट के साथ और फिर वो बैंको मैकबेट से बाते करने लगता है उस प्रोफेसी के बारे में जो कि उन विचिस ने की थी बैंक को बताते हैं यहाँ पर की रात को सपने में भी जो है उन्हें वो विचिस दिखाई देती है तो मैगबेत कहते हैं कि मैंने उन सब के बारे में सोचना छोड़ दिया है और फिर कभी फुरसत से जो है हम बैठ कर इस बारे में बाते करेंगे और अब जो है मैगबेत उन दोनों को बैंको को और फ्लीन्स को अलविदा कह देता है। यानि कि वो दोनों सोने चले जाते हैं। तो यहांपर मैकबेट ने उन दोनों को भी भीज़ दिया जो बहार खड़े थे। यानि कि वो अपने प्लैन को आगे बढ़ा रही है। अब Macbeth जो है अपने सर्वेंट से कहता है कि जाओ और मतलब लेडी Macbeth से कहा देना कि जब मेरी ड्रिंक तयार हो जाए तो वो घंटी बजा दे और तुम भी जाकर सो जाओ तो इस तरह से Macbeth उस सर्वेंट को भी वहाँ से बेज़ देता है उस सर्वेंट वहाँ से चला जाता है जब सर्वेंट वहाँ से चला जाता है तो Macbeth देखता है वहाँ पर एक डैगर मैकबत को एक जो है डैगर दिखाई देता है जो कि हवा में फ्लोट हो रहा है तो मैकबत कहता है कि ये क्या था मैंने अपने आखों के सामने क्या देखा क्या ये मेरी कल्ब ना थी क्या ये डैगर नहीं था जो कुछ देर पहले मुझे यहाँ पर दिखाए दिया यह मुझे कह रहा था कि मुझे पकड़ो मतलब अपने हाथों से मुझे पकड़ लो लेकिन मैं जो हूँ अपने आखों के सामने से देख तो पा रहा हूँ लेकिन मैं अपने हाथों में नहीं ले पा रहा हूँ तो वो यहाँ पर जो है मतलब यह उसकी एक imagination थी क्योंकि इस time जो है उसके मन में सिर्फ मतलब डंकन को जो है मारने के विचार चल रहे थे तो इसी तरह जो है वो imagination देखता है तभी फिर जो है वो घंटी बसती है तो Macbeth को पता चल जाता है कि जो है लेड़ी Macbeth ने तयार कर लिया है और वो कहता है कि ठीक है घंटी बज गई है और अब मैं जाता हूँ और यह घंटी जो है मुझे बुला रही है और वो यह भी कहता है कि डंकन इस घंटी को मत सुनो क्योंकि यह आखरी घंटी है जो आपकी मौत को मुला रही है तो यहाँ पर एक्ट सेकिंड सीन फर्स्ट खतम होता है यहाँ पर जो हमें दिखाया गया है एक तो बैंकों की इनर बैटल को दिखाया गया है उसके अंदर भी जो है कनफलिक्ट चल रहा है उसके भी सपनों में वीचिस आती है और मैकबित को दिखाया गया है मतलब जो है मैकबित और लेडी मैकबित मेर्डर की तयारी वो कर रहे है अब जो है सीन सेकिंड स्टार्ट होता है सीन सेकिंड ही वो सीन है जिसमें किंग डंकन की डेथ होगी King Duncan का murder किया जाएगा हम देखते हैं Lady Macbeth को क्योंकि Lady Macbeth ने बैल बजा दी थी इसका मतलब कि उसने पूरी तैयारी कर दी है और Macbeth जो है King Duncan का murder करने चला जाता है Actually, King Duncan का murder है वो off stage दिखाया जाता है वो own stage नहीं दिखाया जाता पतलब उसको मारते हुए नहीं दिखाया जाता सिर्फ ये दिखाया जाता है कि Macbeth जो है उसको मारने के लिए चला गया है और अब वो आकर अपनी wife को बताएगा कि उसने वो काम कर दिया है तो इदर हम Lady Macbeth को देखते हैं जो कि बहुत खुश हो रही है वो कहती है कि मैंने जो है उन्हें सराब पिला दी है और वो अब पुरे नसे में चूर है और मेरे अंदर जो है भोत वीरता आ गई है उन्हें ऐसे देखकर वे बेहोस पड़े हैं फिर वो वहाँ पर एक उल्लू की आवास सुना दी है क्योंकि मैकबेद जो है गया हुआ है किंग डंकन को मारने तो यहाँ पर जो है लेडी मैकबेद कह रहे है कि दरवाजे जो है खुले हुए है और जहाँ पर किंग डंकन सो रहे थे उनके जो गार्ड में ऑफिसर्स थे वो दोनों सराब के नसे में बिल्कुल बेहोस पड़े हुए खराटे ले रहे है तब ही मैकबेद के अंदर से एकदम आवाज सी आती है कि कौन कौन है वहाँ क्या है यानि कि मैकबेद जो है अंदर जो राजा डंकन को मारने गया हुआ है वो अंदर से ऐसे बोलता है तो लेडी मैकबेद के थी क्या हुआ मुझे डर है कहीं उनकी नीद ना खुल गई हो और अभी तक तुमने काम भी पूरा नहीं किया फिर वो कहती कि इस तरह काम सुरू करके अधूरा चोड़ने से तो जो है हमारा नास हो जाएगा सुरूरा नास हो जाएगा सुनो मैंने उसकी कटारों को तयार कर दिया है और उनसे वे नहीं बच सकता सच कहती हूँ यहाँ पर जो है वो अपनी एक लाइन बोलती है जो कि इंपोर्टेंट भी है वो कहती है कि had he not resembled my father as his lap I had done it my husband यानि कि अगर उनका चेहरा सोती अवस्ते में जो उनका चेहरा है वो मेरे पिता की चेहरे से मिलता हुआ नहीं होता तो यह काम तो में स्वेम ही कर देती मेरे पती यानि कि यहाँ पर जो है मेकबित जो अंदर गया हुआ है उससे यह सब गाते कह रही है तबी जो है मैकबित आता है और मैकबित कहता है कि I have done the deed कि मैंने कर डाला है और फो लेड़ी मैकबित से पुछते है कि क्या तुमने कोई आवाज नहीं सुनी तो लेड़ी मैकबित कहती है कि नहीं अलू और जिंगरों की जो है मैंने पुकारते हुए सुना लेकिन लेड़ी मैकबित पुछते है कि कह तुमने कुछ बोला था तो मैकबित कहता है कब लेड़ी मैकबित कहती है कि अभी अभी तो मैकबित कहता है कि जिस समय मैं आया था उस समय की बात कह रही हो लेड़ी मैकबित कहती है हाँ हाँ उसी समय लेकिन फिर जो है वो देखते हैं कि किसी की आवाज आ रही है तो मैगबेट अपने हाथों को देखता हुआ कहता है कि मेरे हाथ जो है वो खून में रंगे हुए है कितना जो है ये अजीब सा मुझे लग रहा है तो लेडी मेगबेट कहती है कि दुखदाई और बुरा अब तो ये कहना मुर्कता है क्योंकि अब तो हमने काम कर दिया और मेगबेट कहता है अब मेगबेट जो उन्हें बताता है उन दोनों जो ओफिसर्स वापर सोई हुए थे यानि कि जिनको सराब के नसे में चूर कर दिया था लेडी मेगबेट ने कहते हैं कि उन दोनों में से तो जो एक है अपने नीन में हस रहा था और जो दूसरा है उसने जोड से पुका रहा था हत्या हत्या और इस तरह जो है उन दोनों पहरदारों ने एक दूसरे को जगा दिया मैं जो हूँ मैं खड़ा रहा गया और बन की बाते सुनना चाह रहा था लेकिन उन्होंने क्या क्या उन्होंने तो इस वर से प्रात्ना की और बिना कुछ बोले ही वो एक दूसरे की तरफ इसारा करके सो गए क्योंकि वो जो है वो नसे में थे तो नसे में उन्होंने मर्डर होते हुए देखा होगा और जब उन्होंने मर्डर में होते हुए देखा तो उन्होंने मतलब बोला हत्या हत्या और फिर उन्होंने जो है बगवान से परातना की और फिर वो जो है फिर से अपने जो क्योंकि वो नसे में थे तो वो फिर से सो गए और मैकबित ये भी बताता है कि उनमें से जो है एक ने पुकारा है इस वर बचाओ और दूसरा सिर्फ आमीन कहकर ऐसे कहते कहते रुख गया मानो उन्होंने मुझे जो है देख लिया हो उनके मुझे निकल देव सब जो है भैसे काप रहे थे उन्हें सुनकर मैं आमीन तक भी नहीं कह सका जबकि उन्होंने कहा कि है इस वर बचाओ हमें तो यहाँ पर हम देखते हैं कि मैकबेट जो है इतना गिल्टी फिल कर रहा था कि वो अपनी प्रेयर भी नहीं कह सका क्योंकि जो वो दोनों थे उन्में से एक ने प्रेयर की इस वर से क्योंकि आमीन उन्होंने उसने बोला लेकिन मैकबेट ऐसा नहीं कह सका तो लेड़ी मेकबेत कहती है कि तुम जादा मत सोचो और ऐसा कुछ भी नहीं है तो मेकबेत कहता है लेकिन मेरे मुझे आमिन उस समय क्यों नहीं निकल पाया जबकि इस वर की साहित है कि आफ शक्ता तो मुझे भी थी और आमिन सब मेरे गले में ही अटका रहा तो यहाँ पर हम देखते हैं कि लेड़ी मेकबेत को मतलब सोरी मेकबेत को जो है यह चीज महसुस कर रहा है कि मैं आमिन क्यों नहीं बोल पाया तो तो उसको गोड की जो है है जरूष तो थी लेकिन अगर वो अच्छा काम कर रहा होता तो वो शयाद आमिन कहपा था लेकिन क्योंकि वो बुरा काम कर रहा था तो इसलिए शयाद वो आमिन भी नहीं कहपाया लेकिन लेडी मेकबिट यहां फिर एक बार फिर उसे समझाती है वो कहती है कि हमें ऐसा नहीं सोचना चाहिए अगर हम ऐसा सोचेंगे हम यही सोचते रहेंगे तो हम तो पागल हो जाएंगे तो मेकबिट कहता है कि नहीं मैंने जो है एक आवाज भी सुनी यह जो है यह लाइन भी important है यह शाद एक्जाम में आई भी थी sleep no more Macbeth does murder sleep the innocent sleep यानि कि Macbeth तुम अब मत सो क्योंकि तुमने नींद की हत्या कर दी है उस innocent sleep की उस जो है निर्दोस नींद की तुमने हत्या कर दी है तो यहाँ पर लेड़ी Macbeth के दे कि तुम्हारा क्या मतलब है तो Macbeth कहता है कि मुझे अभी भी आवाज सुनाई दे रही है महल से की sleep no more अब और अधिक मत सो और यहाँ पर एक लाइन वो बोलता है कि ग्लेम्स हैत murder sleep and therefore quarter shall sleep no more Macbeth shall sleep no more यानि कि उसे आवाज सुनाई दे रही है कि जो ग्लेम्स थे यानि कि थेन ओफ ग्लेम्स हो रहे है ना पहले तो थेन ओफ ग्लेम्स थे उन्होंने murder कर दिया है sleep का नींद का जो है उन्होंने हत्या कर दी है और इसी तरहा जो एक काउडर ने भी नींद की हत्याय कर दी है तो इसलिये मह्गेट अब तुम ज़्यादा हके नींद की हत्याय कर दी है लेकि लेडी मह्गेट फिर से समझाती है कि ऐसा तुम मत सूचो तुम अग táग वाउलों की तरहा बाती मत करो जाओ और पाने लेकर अपने हाथों में लगे हुए खून के धागों को दोडा लो लेकिन तभी लेडी मैकबेथ देखती है कि जो मैकबेथ है वो अपने साथ उन कटारों को ले आया है जिससे उसने डंगन का मडर किया था तो लेड़ी मैकबित कहती है कि ये क्या इन कटारों को तुम उस जगा से क्यो उठा लाए इनने तो वही छोड़ देना चाहिए था जाओ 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 और इन्हें वही ले जाकर रख दो और जो वह सोय हुए पहरेदार है ना उनको भी खून के दागों से पूरी तरह जो तुम उसे उनके उपर भी सारे खून बलड तुम लगा दो लेकिन मैकबेट कहता है कि नहीं मैं नहीं जाओंगा अब नहीं मैं वहाँ जा सकता और मुझे डर है मैंने ये क्या कर दिया मैं अब सहास मैं नहीं कर सकता यानि कि मैकबेट यहाँ पर डरा हुआ है तो लेडी मैकबेट कहती है कि ओ अपने रादों में इस तरह कापने वा तो वो कहती है कि यह जो नींद की और मौत की सायों में जो यह सोए पड़े हुए यह आदमी है यह तो एक मुर्दा तस्वीरों की तरह है क्या यह किसी तरह का भी तुम्हे नुकसान पहुचा सकते है सैतान की तस्वीर देखकर तो घुटनों की बल चलने वाला एक बच्चा ही डरता है मैं जाती हूँ और फिर वो यहां पर यह भी कहते है कि अगर जो डंकन है उसके सिरीर से अगर अभी तक भी गरम खुन निकल रहा होगा तो मैं जो वो पहरेदार है जो सोई हुए है उनके चैरों को मैं उस खुन से रंग दूँगे और वो इतना कहकर महां से चली जाती है और तब ही मैक बेट को खटपट की आवाज सुनाई देती है मैक बेट डरा हुआ है वो कहता है कि यह खटपट की आवाज कहां से आ रही है वो कहता है कि मुझे क्या हो गया है मुझे तो हर आवाज डरा रही है फिर अपने हाथों को देखता है जो खून से रंगे हुए है और वो कहता है कि कैसे हाथ दिखाई दे रही है मेरी आखो के सामने देखो मेरी आखो को जो है ये नोच नोच कर निकाल रही है क्या हुआ ये मेरे हाथों से जो है इन दागों को तो समंदर का सारा पानी भी नहीं मिटा सकता अगर मैं समंदर में इन हाथों को धोने गया तो जो नीला पानी होता है समंदर का वो भी लाल हो जाएगा तो यहाँ पर जो है लेडी मैगबेट फिर से दुबारा आती है लेडी मैगबेट कहती है कि देखो क्योंकि अब जो है लेडी मैगबेट ने डंकन के खून से उनके चेहरों को रंग दिया था जो वहाँ पर सोई हुए जो ओफिसर्स थे तो वो कहती है आकर अपने हाथ को दिखा कर कहती है कि देखो अब मैरे हाथ भी जो तुम्हारी हाथों की तरह लाल हो गए लेकिन तुम्हारा जो हर्दे है वो तो बहुत ही कायर है और तुम्हें तुम पर दिकार है और यहाँ पर Lady Pegbett कहती है कि चलो आब हमें कमरे में चलना चाहिए और यहां पर वो कहते हैं कि थोड़ा सा पानी और हमारे हत्य records सारे अपरादों को दोदेगा यह कहते हैं, a little water clear us of this deed, how easy is it यह line में भोछ 입 memo है, a little water clears us of this deed, how easy is it यह बस क्ञारी थोड़ा सा पानी के मेरी ऴार्य कारिये हैं, इनको साफ कर देगा और तुम जाओ और अपना जो है नाइट गाउन पेहन लो और इस तरह जो है पागल पंती मत दिखाओ यानि कि अब तरह पागलों के तरह कई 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 खोई मत रहो लेकिन मैकबेट अभी भी डरा हुआ है वो कहता है कि मुझे याद आ रहा है अब भी वे खून जो है मेरी आँखों के सामने दिख रहा है मैं पागल ना हो जाओं कहीं पर लेकिन जो है यहाँ पर सीन सेकिंड खतम होता है नाउ एक्ट सेकिंड सीन थर्ड सीन थर्ड वोही जो इस्तान है सेम पैलेस इन्वरनेस यहाँ पर जो है एक कॉमिक रिलीफ کہ लिए एक पोर्टर सीन दिया ङया है जो पोर्टर जो है धुबार पाल और पहार से इन्हें कोई आवाज सुनाए दे रही है तो वो अब बसमें बाते कर रही है यह सीन है यह बस एक कॉमिक रिलीफ के लिए दिया गया है वो पोर्टर जो है दुवार को खोलते हैं दरवाजा जो है बहार से खटा रहा था कोई तो वो दरवाजा खोलते हैं वहाँ पर जो है मैकडफ थे मैकडफ आया हुआ था मैकडफ था तो मैकडफ पूछता है कि उनसे पूशता है कि क्या रात बहुत देर से सोई थे जो अभी तक बिस्तर पड़े हुए हो तो द्वारपल कहता है नहीं सर मैं तो बहुत पहले जाग गया था मैगडफ फिर उनसे मैगबेट के बारे में पूशता है तब ही मैगबेट वहाँ पर आ जाता है तो फिर मैगडफ जो है मैगडफ के साथ लैनोक्स भी आया था तो वे दोनों मैगबेट का भी वादन करते हैं और मैगडफ जो है पूशता है कि क्या समराट जाग गई है तो मैगडफ कहता है कि नहीं अभी तो नहीं लगता कि वो जाग गए है MAGDUS कहते हैं कि उन्होंने तो मुझे इससे पहले ही आने की आग्या दी थी पर मुझे तो कुछ देर हो गई है तो Gerव कहते हैं कि चलो फिर मैं तुम्हें वहापर लेकर चलता हो तो मैकबेत कहते हैं ठीक है मैकबेत उसे दर्वाजा दिखा देता है और मैकडफ वहाई से उसे पुकारता है और फिर वहाँ पर अंदर चला जाता है यहाँ पर लैनोक्स और मैकबेत आपस बाते करने लगते हैं लैनोक्स पूछते हैं कि क्या समराट आज ही वापस जाएंगे तो मैकबेट कहता है कि हाँ उनका इरादा तो यही है अब इसके बाद लैनोक्स कहता है कि आज की रात तो बहुत डरावनी थी जहां हम सो रहे थे हुआ पर बहुत हवा के जोके चल रहे थे चिम्निया जो है टूट रही थी टूट टूट कर नीचे गिर रही थी और कुछ तो यह भी कह रहे थे कि जो यह हवा की आवाज है इस पे से जो है मोद की डरावने चीके सुनाई दे रही है मानोवे चीक कर कह रही हो कि सावधान बुरा समय आ गया है उल्लू भी जो है रात भर अपनी भयावनी आवाज में कुछ ना कुछ बोलता रहा है तो मैकबित कहता है कि हाँ रात तो मुझे भी डरावने सी ही लगी थी लैनुक्स कहता है कि मैंने तो अपनी आद में कभी इतनी डरावने रात देखी ही नहीं तक यबापर Magdaff आ जाता है Magdaff जो है बहुत घब राया हूआ और चिलाता हूआ आता है वो कहता है कि गजब हो गया गजब हो गया और ये कैसे हो गया मैं तो कल्पना भी नहीं कर सकता है तक ये Magdaff और लैनक एक साथ पूछ दे Nakissa कियो क्या हुआ मैकपेट जो है अनजान बनते हो पूसता कि क्या हो गया तो मैकडिफ कहता है कि मोत की कालिच आया जो है वो नाच रही है और किसी ने जो हे हमारे समराड का खून कर दिया तो मैकबिफ कहता है क्या क्या कह रही हो तुम खून और यहाँ पर यानि कि मैगबित पुलकुल अंजान बनते हुए इससे पूसा है लैनोक्स भी पूसा है कि समराट का खून तो मैगडिफ कहता है कि हाँ जाओ अगर तुम्हें विस्वास नहीं हो तो जाकर देख लो और मैगबित और लैनोक्स वहाँ से जाते है और फिर वहाँ पर खत्रे की जो घंटी थी वो बच जाती है और जैसे घंटी बसती है लेडी मैगबित भी आती है और लेडी मैगबित भी जो है अंजान की तरह पूसते मतलब अंजान की तरह बनते हों पूछते की क्या हुआ यहां और यह खत्रे की घंटी क्यों बजाए जा रही है क्या हुआ तो Magduff कहता है यहां पर कि अब जो यह लाइन है यह भी इंपोर्टेंट है वो कहता है ओ जेंटल लेडी यानि की ओ देवी मुझसे मत पूछो जो कुछ मैं बताऊंगा वे तुम्हारे सुनने के लायक नहीं है तुम इस तरी हो और इस तरी को ऐसी बात बताना जो है उसकी हत्या करने के बराबर है लेकिन Magduff को क्या पता कि ये सब तो लेडी मैक्बित का ही किया धरा है अब यहापर फिर बैंकों भी आ जाता है और Magduff बैंकों से कहता है कि हमारे सुआमे को किसी ने खून कर डाला है हमारे सुआमे का लेडी मैक्बित फिर अंजार मनते पूछ से क्या खून और हमारे घर में खून बैंक को कहता है कि ये क्या हो गया तब ही जो है मैकबेट और लेनोक्स दोबारा वहाँ पर आते हैं मैकबेट कहता है कि अच्छा होता कि इससे पहले तो मैं ही मर जाता ये क्या हो गया मेरे सामने जो है मेरे स्वामे की किसी ने हत्या कर दी यानि कि हाँ पर वह बहुत मतलब नाटक करता है बहुत जादा कि जैसे पता नहीं मतलब उसे कुछ पता ही ना हो तब ही वहाँ पर जो है राजा डंगन के दोनों बेटे मेलकोम और डोनल बेन भी आ जाते हैं उन दोनों को भी पता चलता है कि उनके पता की हत्या कर दी गई है वो दोनों पूछते हैं कि किसने क्या ये सब तो लैनोक्स कहता है कि ऐसा लगता है जो सेन कार के पहरेदार थे उन्होंने ये काम क्या है क्योंकि उनके और हाथ जो चहरे थे वो खून से रंगे हुए थे और उनकी जो कटार थी वो भी खून में डूबी हुई थी और जब हमने उनके तक्यों की तरफ देखा तब हमें खून से लिथडे महाँ पड़ी हुए मिले हमारे माँ पहुंचते ही उन्होंने एक बार हमारे तरफ देखा और देखकर वे घबरा गए थे मुझे तो उन्हें देखकर ऐसा लगता है कि उनके बीच में तो हर किसी को जान को खत्रा हो सकता था तो Mekbeth कहते हैं कि में अबने उसी मतलब उनको देखकर में भी जो हूँ बहुँ हादा मुझे गुसा आ गया और मैंने उनका कुण कर दिया यानि कि हमें पताः चलता है कि Mekbeth ने उन दोनों को तुरंटी वहँ पर मार दिया Magbeth पूलब कुछता है कि इस तरह एक वफदार आदमी अपने स्वामे की हत्या का द्रश्चा देखकर अपने आपको बस में रख सकता है कोई भी नहीं रख सकता क्योंकि मैं समराज से बहुत प्रेम करता था और जब मैंने उनके घावों को देखा तो मुझे बहुत ज़्यादा गुसा आ गया और फिर मैंने उन हत्यायरों को देखा जिनकी कटारे पूरी तरह से खून में सनी हुई थी फिर तुमी बताओ मैं कैसे अपने आपको रोक सकता था और इसलिए जो है मैंने उनको मार दिया और लेडी मैक्डिफ जो है यहाँ पर कहते है कि नहीं नहीं ले चलो मुझे यहां से मुझे दूर ले चलो यहाँ पर वो मतलब बहुत जादा रोने का नाटक करती है और मैकडिफ कहता है कि अपनी जो है देवी के पास रहो तूम सेवक से कहता है अब मेलकॉलम और डोनल बेन को दिखाते हैं वापस से बाते कर रहे हैं मेलकॉलम जो मेलकॉम है वो कहता है कि हमारे मूँ क्यों बंद है डोनल बेन जबकि हमारे पिता का जीवन तो हमसे ही सम्मन दित था तो डोनल बेन कहते है कि क्या बोले भाई हमें तो ऐसा लगता है कि हमें यहीं हांसे दूर चले जाना चाहिए कि अभी हमारे आसू भाने का समय नहीं है फिर मैलकॉम कहता है कि हाँ और ऐसा नहां हो कि कभी जो है हमारा भी मतलब murder करते उन दोनों को यह डर है कि कभी हमारा भी murder ना करते और लेडी मैक clamps बेचल होने का नाटक करती है और लेडी मैकету को फिर भार लाया जाता है फिर जो है सभी कहते हैं कि चलो अपने साफ कपड़े पहन लो चलो फिर कमरे में देखते हैं क्या करना है अगे सबी ले जाते हैं वहां से और मैलकॉम और डोनलवन वहे पर रह जाते हैं तो मैलकॉम अब कहते है डोनलवन से कि क्या करोगे अब तुम बताओ मैं सोचता हूँ कि अब हमें उन सब के बीच में नहीं रहना चाहिए बनावटी आंसु तो अपने आखों से वही आदमी आसाने से गिरा सकता है जो जूटा होता है मैं तो अब इंगलेंड चला जाओंगा तो डोनलवन कहते हैं कि ठीक है मैं भी आईलेंड चला जाओंगा हमारे सुर्कसा के लिए यही अच्छा है कि हम एक दूसरे के पास ने रहे और हम दोनों जो है अपने दो भाग्यों को अलग लग रहा हो पर लेकर चलते हैं और इस जगह जहाँ आप लगता है कि मनुस्य की मुस्क्राटों में ही कटारे चिपी हुई है और यहाँ जिससे जितना निकट खून का संबन्द है उतना ही खून का प्यासा है तो मैलकॉम भी कहता है ठीक है फिर अपना अपना घोड़ालो और सिगरी यहां से भाग चले अब जो है हमें संकोच करने में समय नहीं बिताना है और हमें यहां से चले जाना है क्योंकि हमें तो 4 और खतरा ही खतरा दिखाई दे रहा है तो इसलिए यही सही है कि हम चुपचाप यहां से भाग जाए और इसलिए सीन थर्ड यहां पर खत्म होता है अब एक्ट सेकिंड का सीन फॉर्थ स्टार्ट होता है मैकबेट के महल का जो बहार का दिखाया जाता है बहार की जो स्थान है मैकबेट के महल से और वहाँ पर हम देखते हैं रोस को और एक ओल्ड मैन भी है उसके साथ ओल्ड मैन कहते हैं कि मैंने अपने जीवन के सतर वरस गुजार दिये और मैंने पता ने कितनी भैनक आवाजे सुनी हैं लेकिन इस ड्रावनी रात को देखकर तो मुझे वैसारा अनुबवी फीका सा लगा है क्योंकि वो रात जो है बहुती जादा ड्रावनी उनको भी लग रही थी रोस कहते हैं कि ओ मेरे अच्छे पिता क्या आप नहीं देखते कि जहाँ मनुश्य ऐसे पाप करने लग जाते हैं वहाँ आकास भी मन में कुरूद होकर खून से सनिस प्रत्वी को ड्राने लगता है घड़ी में देखिए दिन निकल आया है पर रात का जो या अंदकार है सूरे की किर्णों को आकास में ही रोके हुए है यानि कि हाँ पर हमें पता चलता है कि रोस और जो ओल्ल मैन थे वो उसका फादर था और वो दोना आपसें बाते कर रहे थे रात के बारे में ही क्योंकि जो रात थी वो बहुत ज़्यादा गहरी थी और रात बहुत रावनी भी थी तब यहाँ पर मैकडेफ आता है और रोस उसे पूछता है कि कुछ पता लगा महराज कि किस कमीने ने ये पाप किया है मैकडेफ कहता है कि उन्ही दो आरपालों ने जिने मैकडेफ ने माड डाला और मैगडिफ कहते है कि शायद उनको तो किराए पर रखा मालूम होता है और तुमने कुछ सुना कि समराट के जो दोनों पुत्र है मैलकॉम और डोनल बिन वो जाने चिपकर कहा भाग गई है ऐसा तो नहीं हो सकता इस से तो हत्या का जो है उन्हीं पर जाता है शक कि उन दोनों नहीं ऐसा किया है क्योंकि वो दोनों यहां से भाग गए है रोज कहता है कि ये भी बड़ी अजीब सी बात है कि जीन माबाप ने अपने बच्चों को पाला पोसा और उन्होंने ही जो है ऐसा काम कर दिया और अब तो सम्भवे की मैकबेथी समराड बनेंगे तो मैकड़ कहता है कि हाँ हाँ उन्हीं का नाम तो सबसे पहले लिया ही गया था अब राजे विसेक के लिए उनको ही कहा गया है क्योंकि अब जो है कोई भी राजा डंकन मर गए है उनके दोनों बेटें यहां से भाग गए है तो अब कोई भी नहीं बचा जो की राजगदी पर बैठ जाए और क्योंकि जो मैकबेथ है उनका रिलेशन मतलब राजा जो डंकन थे उनके साथ उनका बलड रिलेशन है कुछ ना कुछ तो इसलिए जो है अब मैकबेथ को राजा बनाया जाएगा और इस तरह से जो है विचिस की जो थर्ड प्रोफेसिती की मैकबेथ स्कोटलैंड के राजा बनेंगे वो सच हो जाती है और मैकबेथ को जो है राजा बनाने के लिए चुन लिया चाता है रोज पूछता है कि डंकन का जो अम्रत सरीर है वो कहां दफनाया गया है तो मैगडेफ कहते हैं कि वोई जो है कैमिकल में उनके पुरोजों के समय से ही राज परिवार का पुवितर समझान है वही जो है उनकी अस्तिर स्रक्सेत रखी जाती है अब रोज पुछते हैं कि किया तो में तो वापस फ़एफ झाओंगा तो रहल है कि ठीक है फिर मैं पुल्म जाता हूँ और दोनों वहाँ पर अलविदा कह देते हैं और इसी तरह ये सीन भी खत्म होता है और इसी के साथ जो है second act भी खतम हो जाता है Act third start होता है Act third scene first forest में दिखाय जाता है palace जो है उसका एक room यहाँ पर बैंक को खड़ा हुआ है और बैंक को जो है आपने आप से इा बाते कर रहा है वो केटा है कि देखो यह तो हो गया King, Corder, Glaims, All सब कुछ हो गया थेन ओफ ग्लेम्स थेन ओफ कॉडर बन गए थे और आप जो है इसकोटलैंड का राजा मैकबेथ बन गया है और मुझे डर है कि मैकबेथ ने कुछ ना कुछ गलत किया है इसको पाने के लिए लेकिन मैकबेथ कहता है कि अगर ये भविश्यवानी पूरी हु बाते कर आए तभी जो है उसे खुछ आवा सुनाए देती है और वहाँ पर नीजिसरे वाँ पर आती है यह यनि कि मैकबेथ का राज्या बणा दिया गया है और लेल्डी मैक बैबेथ को क्वीन बना दिया गया है बैंको जो है मैकबेट का एजि किंग वेलकम करता है और जो मतलब एक तरह से फ्लैटरिंग करता है लेकिन मैकबेट भी कहीं न कहीं समझ रहा है क्योंकि मैकबेट ने खुद ऐसा काम किया है तो उसे लगता है कि कहीं बैंकों भी भोष़ेवाने सच्छ करने के लिए मुझे ना मार दे क्योंकि इनसान के अंदर डर तो होता ही है और जिसने गलत काम किया हो जिसको पता हो उसे तो और जादा डर होता है कि जैसा मैंने किया कहीं बैंकों भी ऐसा ना कर दे लेकिन मैक बेट वहाँ पर बैंकों से चची बाते करता है और यहाँ पर वो यह भी पता कर लेता है कि अफलीन्स भी उसी के साथ है क्योंकि मैक बैट जो है अब कुछ प्लैन कर रहा है वो जो है बैंकों और फलीन्स को मरवाने की सोच रहा है तो वो बैंकों से सब कुछ पता करता है बातों ही बातों में और फिर उसे पूछता है कि मैंने सुना है कि मेरे दोनों का जिन यानि कि जो डॉनल बैन और मैलकॉम थे वो यहां से भाग गए है और उन्होंने अपना confess भी नहीं किया है उन्होंने अपना अपराध है तो बैंको कहते है कि हाँ ऐसा ही है यानि कि बैंको यहाँ पर थोड़ी फ्लैट्रिंग कर रहा है मैकबेट की यूखिए बैंको को भी लगता है कि शायद मैकबेट ने कुछ गलत किया है इसके बाद जो है बैंको को वो अलविदा के है देता है और फिर हम देखते हैं कि मैकबेट जो है सब को वहाँ से भेज देता है और उसने जो है कुछ मर्डर्स को बुलाया हुआ है तो वो उन मर्डर्स को अंदर बुलाता है और उनसे बाते करता है और मैं अग्बत ही हाँ पर सोचता है कि मैं जो हूँ मैंने मतलब इतनी मुश्कल से ये सब प्राप्त किया है अब मैंसे ऐसे नहीं खोने दूँगा और क्योंकि मेरा पुत्र अगर कोई समराट नहीं बन सकता तो बैंको का पुत्र क्यों ऐसे बन जाएगा क्या मैंने बैंकों के पुत्रों के लिए ऐसा पाप क्या है ऐसा नहीं होगा और अगर मेरे बाद वे ही समराट होंगे तो फिर मेरा क्या फाइदा है ये सब करने का ऐसा तो हो ही नहीं सकता और मैं मरते दम तक अपने भागे से लड़ूँगा और ऐसा होने ही नहीं दूँगा तब ही वो देखता है कि दोनों जो मरडर थे जिसके को की मैगबत ने बुलाया था वो दोनों आ गए है और मैगबत जो है उनसे बाते करने लगता है और उसे जो है समझा देता है कि बैंको तुम्हारा दुस्मन है और अब तुम्हे उसे मारना है मैगबत कहता है कि मैं तुम्हें बताओंगा कि वो कहां पर है और तुम्हें जो है कहां पर चिपना है और वो कहां से आएगा कहां जाएगा इसके बारे में मैं तुम्हें पुरा बात बात बताओंगा और जो है ये काम तुम्हें सूरच चिपने से पहले ही करना है और हाँ ये काम जो है तुम्हें राजमहल से कुछ दूरी पर ही करना है जिसे कि हमारे उपर कुछ शक्र ना जाए और हमारे आखों से वे काटा भी दूर हो जाए और उसका फटर फ्लीन्स भी उसके साथ आएगा काम पूरा तबी होगा जब उसके साथ साथ उसके पुत्र को भी तुम मार दोगे क्योंकि वे हमारी आखों का दूसरा बड़ा काटा है तो हत्यारे जो है वो मड़र जो है वो कहते है ठीक है माराज जैसा आप कहेंगे हम वैसा ही करेंगे तो मैकबेट कहते हैं ठीक है हम तुम से थोड़े देर बाद मिलेंगे और तुम अंदर ही रहना कुछ देर तक हत्यारे जो है चला जाता है अब मैकबेट जो है अपने आप से ही कहता है कि scene second start होगा तो यहाँ पर दिखाते हैं कि Macbeth जो है जो पहले एक murder करके मतलब डरा हुआ था लेकिन अब वो बिल्कुल गरूर हो चुका है और अब वो और murder करने से भी नहीं डरता क्योंकि डंगन के बाद जो है उन्होंने उन दोनों जो गार थे जो पहले दार थे उसको भी मार दिया था तो यानि कि अब तक तीन murder इस प्ले में हो चुके हैं और अब बारी है फॉर्थ murder की act third scene second start होता है same room lady Macbeth आती है अपने एक servant के साथ वो अपने servant से पूछती है कि गया बैंको चले गए है तो सेवा कहता है हाजी चले गए हैं लेकिन रात को वापस आ जाएंगे तो lady Macbeth कहते कि ठीक है समराट से कह दो कि मैं कुछ जो है मुझे जो है उनसे कुछ बाते करनी है और वहाँ पर आ जाए तो से तो servant कहता है कि ठीक है मैडम और वहाँ से चला जाता है यहाँ पर lady Macbeth Macbeth से पूछते कि आपको क्या हो गया है और जो है आप इतने मतलब चिंतित क्यों दिखाए दे रहे हो तब Macbeth अपना डर lady Macbeth को बताता है उसके मतलब बैंको और फ्लीन्स के बारे में तो lady Macbeth कहती है कि तुम क्यों डर रहे हो और यह जो चिंता है जो तुमारी अपने मस्तिस्क से निकाल दो वे भी तो इससे संसार के परानी है क्या अमर तो नहीं है वे तो यानि कि lady Macbeth भी हापर एक तरह से अपनी सहमत ही देती है तो फिर खुशिया मन आओ यानि कि यहां पर दोनों को कितना कुरूर दिखाते हैं कि वो दोनों जो है अब आगे मडर करने से भी नहीं हिचके चा रही है तो उन दोनों की बात के साथ ही इस सीन भी खतम होता है और इस सीन में हम देखते हैं कि मतलब मैकबे जो है राजा बन गया है लेकिन अभी भी वो खुश नहीं है अभी भी जो है उसके मन में कुछ ना कुछ चलता ही रहता है क्योंकि उसने जो है गलत काम क्या है और इसी वज़े से वो परेशान भी रहता है और वो अब बैंको और फ्लीन्स से परिशान है उसे लगता है कि कहीं जो उसने क्या है वो बैंको और फ्लीन्स भी ऐसा ही नहीं कर दे तो इसलिए जो है अब तक उसे शांती नहीं मिली है राजा बनने के बात भी सीन थर्ड स्टार्ट होता है सीन थड में हम उन तीनो मडरज को देखते है है जो कि पैंको और फलींज का मडर करने आई हैं वो तीनो जो है वेट कर रहे है बैंको और हुआरो मोक्रीप आने हैं और आपस में बाते कर रहे हैं और बैंको जो है चिलाता है कि धोका धोका भाग जाओ फ्लीन्स भाग जाओ फोरन भाग जाओ और वो जो है फ्लीन्स वहाँ से भाग जाता है लेकिन बैंको वही पर मारा जाता है और this was the first murder मतलब जिसको कि on stage दिखाया जाता है जिसे राजा डंकन को और उन दोनों पहरेदारों को मैथ ने ओफ्र स्टेज मारा था लेकिन जो बैंको का मडर है ये ओन स्टेज हम देखते हैं बैंको मर जाता है और फ्लीन्स यहां से भाग जाता है तो फ्रीन्स तो भाग गया हमारा पूरा काम नहीं हुआ तो एक मडर कहता है कि अब क्या करें जाकर समराट को बता देते हैं कि बस हमारा इतना ही काम पूरा हो सका है और यहाँ पर यह सीन भी खत्म होता है राजमहल के हम दरश्य देखते हैं दावत की तैयारिया चल रही है मैगबेथ, लेडी मैगबेथ, रोस, लैनोक्स और अन्य जो सर्वेंट है वो सब परवेश करते हैं मैगबेथ जो है अपने सभी गैस्ट को एड्रेस करता है वो कहता है कि मेरे सभी सम्मानित अतीतियों आप सब अपने पदों के अनुसार अपनी अपनी जगह पर बैठ जाओ और हम सब जो है आपका हर्दे से स्वागत करते है तब यह जो पहला मर्डर था वो दरवाजे पर आ जाता है मैगबेथ जो है उसे देख लेता है और वो दरवाजे पर जाता है और कहता है कि यह क्या तुम्हारे तुम्हारे तुम्हों पर खुन लगा हुआ है तो मर्डर कहता है कि हाँ यह बैंको का खुन है महराज तो मैगबेथ खुश होता है कि अच्छा हुआ चलो मैयाने कि इसका मतलब बैंको मर गया है तो हतेरा कहता है कि हाँ जी मैंने उसको मार दिया है मैंने अपने हाथों से जो है उसका गला फारा है तो मैगबेट कहता है कि शाबास तुमने जो है बहुत अच्छा ये किया और मुझे यकीन है कि तुमने जो है फिलिंस को भी मार दिया होगा अगर तुमने ही जो इसका काम तमाम किया है तो शाबास तुम्हारे बड़ाबर हम किसी को नहीं मानते लेकिन मर्डर नहापर कहता है कि क्या बताओ माराज फ्लीन्स तो बच कर भाग गया तो मैंगबत कहता है क्या बच गया यानि कि अब मेरी चिंता और जो मेरा भै था वो तो फिर भी रही गया काश बैंको की तरिया फ्लीन्स को भी तुम मार देते लेकिन यहां पर घ्र कहता है कि कोई बात नहीं माराज कम से कम बैंक को तो मर गया है और जो बैंक को मर गया तो छोटा सा बच्चा क्या कर लेगा तो मैकबेद कहते हैं कि ठीक है तुम सही कह रहे हो और हम तुम्हें इसके लिए बहुत-बहुत धन्यवाद देते हैं और यहां पर वो सत्यारों को भेज देते हैं हत्यारा यहां पसे चला जाता है फिलेडी मतलब आवा भगत नहीं करोगे तुम उनका सागत नहीं करोगे तो ये दावत पूरी नहीं होगी तो मैकबेत कहता है कि हाँ तुम सही कह रही हो चलो और हम वहापर चलते हैं तभी लैनोक्स कहता है कि क्या मैं सम्राट से भी बैठने की प्रात्ना कर सकता हूं लेकिन तभी जो है मैकबेट देखता है कि बैंको की जो आत्मा है वो वहापर आ जाती है और बैंको जो है मैकबेट के जगापर बैट जाता है मैकबेट बोलता है कि काश जो है इस बैंको भी हापर उपस्तित होता तो कितना अच्छा होता और अब जो मुझे मिलेगा तो मैं जो हूँ उसे जो है कहूँगा कि तुम यहापर क्यों नहीं आए तो रोस कहता है कि ठीक है माराज उन्होंने तो आने का वादा किया था लेकिन फिर भी नहीं आए तो मैगबित कहता है कि मैं कहां बैठू यहां तो कोई बैठने की जगे नहीं है क्योंकि जो उसकी जगा थी वहापर बैठा होता है लेनक्स कहता है नहीं नहीं स्वामी यह जगे तो है आपके लिए तो मैगबित कहता है कहां लेनक्स उनको जगा दिखाता है लेकिन महाराज जो है इसको देखकर इनम से घबरा जाते हैं तो वो पूर्चते हैं किसने किया है तुम लोगों में से यह तो सदार कहते है क्या हुआ महाराज मैगबि-ट कुछ नहीं बोलता और कहते है कि मैंने क्या है और मतलब ड़र जाते है और वो कहते हैं कि भायो आप लोग उट जाओ समराट की तब्याए ठीक नहीं मालूम होती और लेडी मैगबे वहां पर कहती है कि मैं आपसे परातना करता हो कि अपनी जगह पर बैठे रहे मेरे पती को जो है कुछ बीमारी है आप सभी जो है बैठ जाए और वो थोड़े दे ब्राइय उनकी तरफ देखेंगे तो और भी ज्यादा डर जाएंगे और उनकी हालत बिगड़ जाएगी आप सब लोग आपता खाना खाईए और उनकी चिंदा छोड़ दीजिए लेडी मैकबित मैकबित के पास जाकर कहते हैं कि क्या तुम आदमी हो यानि कि यहाँ पर फिर उसे टॉन कसती है तो मैकबित कहते हैं कि हाँ मैं आदमी हूँ मैं बहादूर आदमी हूँ लेकिन मुझे जो है मेरे सीने में खतरा गमन रहा है मुझे डर लग रहा है तो लेडी कि पास तक ले गई थी कुछ नहीं आ है तुम्हारा ये जोस तुम जो हो बिलकुल डर्पोख हो और तुम ये दिखावा कर रहे हो कि तुम बहुत बहुत बहादूर हो लेकिन मैगबेद फिर से जो है उसकी सौल को देखता है और ओ कहता है कि देखो देखो वो क्या आ रहा है अब बताओ तुम क्या कहोगी से और वो जो है उसकी आत्मा को देखकर कहता है कि तुम्हे क्या लगता है मैं तेरी परवाग करता हूँ इस तरह अपना सिर क्यों हिला रहा है बोलता क्यों नहीं बोल लेकिन वो जो सौल थी वो महां से चली जाती है तो लेड़ी मैगबेद कहती है कि तुमने तो अपने खुशियों पर पानी डाल दिया है और तुमने तो पागलपन की हालत बना ली है मैगबेद पूसता है कि हमारे जो हालत है इससे जो है हम कुछ अजनबी से लग रहे हैं लेकिन ये जो सकले हैं देखकर हमारे जो है गालों की लाली वैसी ही बन जा रही है और अच्छा होगा कि आप सब लोगों की विदाई है अलविदा आप सब लोगों करके हां से चले जाए और समराट को जो है कि तुम यहां से चलो मैकबित लेडी मैकबित से पूसता है कि रात का क्या समय हुआ होगा लेडी मैकबित कहती है कि अब रात कहा है अब तो सुबह हो रही है तो मैकबित कहता है कि तुमने कुछ दिखा कि मैकडफ जो है वो हमारी दावत में नहीं आया लिडी मेकबत कहती है कि तुमने उसे बलवाया था तो मेकबत कहती है कि मैं उसे बलवाओंगा और मैं ऐसा कोई भी नहीं छोड़ूंगा जसके घर में अपना जासु दिधा चोड़ दो और कल प्राते जो है मैं उठकर उन्हीं डाइनों के पास जाओंगा वे मुझे कुछ और बताएंगी अब मैं किता भी निगीचे क्यों ने गुड़ जाओं किता भी मैं पाप क्यों ने कर लो लेकिन अब जो भी मेरे रास्ते में आएंगी मैं उनको हटा दूँगा लिड़ी मैकबेट कहती है कि आप रात बार गुड़ा दूए नहीं है इसलिए आप की अशी हालत हो गई है चले चलकर सो जाएं मैकबेट कहता है कि हाँ आओ चलकर सो जाएं और यहाँ पर सीन फूर खतम होता है सीन फाइव स्टार्ट होती है सीन फाइव में फिर से हम उन्ही तीनों डायनों को देखते हैं जो कि अपनी सबसे बड़ी जो विच्छ है हिकेट जो कि उनकी एक तरह से स्वामी हैं उनसे मिलने आती है वह आपस में बाते कर रही है हिकेट जो है उनसे नाराज है तो विज Iya पूछते हैं कि आप हम से नाराज ही हो तो है किट कहते है कि तुमने मेरे भी ना जो है मैकबेट को सब कुछ क्यों बता दिया तुम्हें मेरा भी तो इंतजार करना चाहिए था तुम देखते कि मैं कैसे उसे अपने बातों में फसाती और तुमने तो खुद से ही सारा काम कर दिया तुम देखते कि मैं तुम से कितनी अधिक चतुर हूँ और यह सब जादू मैंने तुमें सिखाया है तो मेरी कला तो देखती कि मैं क्या क्या चाले चलती मुझे अपना परताब दिखाने का तो तुमने मुका ही नहीं दिया और तुमने जो है सब कुछ उनको बता दिया है उस लड़के को बता दिया जिसके दिल में कपट और प्रोध भरा हुआ है और जो है अपने स्वार्थ पूरा करने की ही बात सोचता है तुम्हारा नहीं अपने इगलती सुधार लो जाओ और कल फिर हम दुबारा मिलेंगे क्योंकि मैं एकबेद भी अकल आएगा अपने तकदिर जानने के लिए और जो तुम अपना जादू टोना मंतर सब कुछ तयार रखना और मैं अब चलती हूँ और इस तरह से जो है वो चली जाती है एक्ट फाइव यहां पर खत्म होता है सुरी एक्ट थर्ड का सीन फाइव यहां पर खत्म होता है नाव सीन सीक्स स्टार्ट सीन सीक्स में हम सीन सीक्स में जो है कुछ खास नहीं है सीन सीक्स में लैनोक्स को दिखाते हैं और एक और लोड है जो आपस में बाते कर रहे हैं डंकन के मर्डर की और वो आपस में ये भी बाते करें कि अब हमें रात तक देर तक नहीं गूमना चाहिए क्योंकि अब जो जी है खत्रा बहुत ज़टा बढ़ गया है और यहाँ पर हमें पता चलता है कि जो मैलकॉम है वह इंग्लेंड चला गया है और इंग्लेंड के जो invers dare dimraat जाता है जिसको की बहुत पवितर समराट कहा जाता है कि वो जो है मैलकॉम की साहता करें और मैलकॉम की साहता के लिए जो है वो अर्ल ओफ नर्दंबर लेंड है जो एक और एक जो है सिवाड है उन जैसे जो सिवाड और नर्दंबर लेंड के अर्ल हैं जो उनको भेज दे ताकि वो मैलकॉम की साहता कर सके और मैलकॉम को फिर से नयाय मिल सके और मैलकॉम राजगत्दी पर बैठ सके और उनी की बातों से यह सीन भी खतम होता है Act 3, Scene 6, यहाँ पर खतम हो जाता है और इस तरह Act 3 भी यहाँ पर खतम हो जाता है Act 4, Act 4 स्टार्ट होता है Act 4, Scene 1, एक गुफा और उसके बीच में जो है एक उबलता हुआ बरतन है तभी वहाँ पर तीनों विचिस आती हैं बादल गरज रहे हैं तीनों विचिस जो है आपसे बाते करती हैं उन्हें पता है कि अब मैगबत उनके पास आएगा और कुछ प्रिश्न उनसे पूछेगा और वो सब जो है इसके लिए जादू का देख तयार कर रही है जादू का रस हो है तयार कर रही है वो सब ही बोलती है डबल डबल टोईल एंड ट्रबल फायर बर्ण एंड कोल्डन बबल यानि कि ए आग जलो ए जादू के रस उबलो अब जो है हम दुगनी मेनत से मैकबेट को प्रेशान करेंगे ये लाइन भी इंपोर्टेंट है बहुत डबल डबल टोईल और ट्रबल अब जो है वहाँ पर हिकेट आती है हिकेट कहती है कि तुमने बहुत अच्छा रस तयार किया है और इससे जो भी जादू होगा उन सब में तुम्हारा भी हिस्सा होगा और अब जब जो तुम हो इंसके चारो और नाचो गाओ तब ही जो है वह उसके चारो और गूमने लगती है और ब्लैक स्पृट के सौंग वो गाने लगती है दरवाजा खटकटाने के आवाज आती है मैगबित का परवेश होता है मैगबित कहता है उन से कि तुम यहापर क्या कर रही हो बिल्कुल तुम इतनी बदसूरत हो, काली हो और तुम जो हो चुडैल हो, तुम यहापर क्या कर रही हो तो सभी एक साथ बोलती है यह तुमने कहीं से भी सीखा हो लेकिन क्या तुम मेरी प्रश्णों का उत्तर दे सकती हो तो first which कहती है speak, second which कहती है demand और third which कहती है we will answer तभी first which कहती है कि क्या तुम हमसे सुनना चाहोगे या फिर हमारे master से सुनना चाहोगे तो Macbeth कहता है कि ठीक है अपने master को बला लो उन्हें भी देखते हैं कि वो कौन है तभी जो है first which को जादू करती है और सभी जो है चिलाती है come high or low, thyself and office definitely show तभी जो है थंडर के आवाज आती है, बिजली चमकने लगती है और first apparition जो है वो Macbeth के सामने आ जाती है, जो कि एक armed head की है, याने कि एक head है जिसने helmet पहना हुआ है, armed जो है उसने पहना हुआ है और वो जो है Macbeth से कहता है, मतलब वो पहले Macbeth उससे पूछता है, कि मुझे बताओ, ए अनजान सकती, तभी पहले विच कहती है, कि वो तुम्हारे विचार पढ़ सकता है और तुम्हें जो है कुछ कहने की जरूत नहीं है, तुम बस सुनो तो फिर्स्ट एपरेशन जो वो देखा था, Macbeth ने देखा था, एक armed head वो Macbeth से कहता है कि Macbeth, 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 Beware Macduff, Beware the Thin of Five, Dismiss me, Enough यानि कि वो Macbeth को बिएर करता है कि Macduff से बचके रहना, वो इतना कहकर वो वहां से चला जाता है Macbeth जो है, उसे कुछ और पूछना चाहता है, लेकिन जो पहले वीचे वो कहती है, कि वो तुम्हारी आग्या नहीं सुनेगा यहाँ पर कुछ और भी है तुम्हारे लिए, यह देखो, जो कि पहले से भी ज़्यादा अजीब है तभी जो है, फिर से बिजली गरस्ती है, और सेकिंड एप्रेशन, Macbeth देखता है, एक बलडी चाइल्ड, एक बच्चा, जो कि खुन से रंगा हुआ है तो सेकिंड एप्रेशन जो है, वो कहती है, Macbeth, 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 be bloody, bold and resolute, laugh to scorn, the power of men, for none of women born, shall harm Macbeth, descends और वहाँ से चले जाती है, यानि कि वो कहती है, Macbeth से कि और जाता bold बनो, और जाता bloody बनो, और जो कर रहा है, उसे करने दो, क्योंकि कि किसी भी जो है, ओरत से जन्मा आदमी तुम्हें नहीं मार सकता, जिसका जन्म natural हुआ हो, ऐसा कोई भी इनसान, Macbeth को नहीं मार सकता, और ऐसा कहकर, जो है, वो हाँ से चला जाता है, तो Macbeth को जो है, थोड़ी तसली होती है, वो कहता है, ठीक है, फिर Macbeth तुम जीओ, मुझे फिर तुम्हारा क्या डर, जब तुम मुझे मारी नहीं सकते, तो फिर मैं तुम से क्यों डरूं, लेकिन फिर वो कहता है, कि नहीं मुझे जो है, यह कही ही जो बात है, ऐसे पका कर लेना चाहिए, और इसके लिए जो है, वो जिन्दा नहीं रह सकता, Macbeth को जिन्दा नहीं रहना है, जिससे कभी भी जो है, मेरे हिर्दे में उसका डर ना हो, मुझे परेशान ना करे, तब ही फिर से जो है, बिजली कड़क परेशन है, वो बोलता है, कि सेर की तरह बहादूर और गर्विला बनो, और मत पर्वा करो कि कौन राज्ये में दुखी है, कौन नाराज है, या कौन तुम्हारे इकलाफ सडियन तरह रजशाह है, और Macbeth को तब तक कोई नहीं गिरा सकता, जब तक कि वर्णम का जो जंगल है, बर्णम का जो वुड है, बर्णम का जो जंगल है, वो उस उची डंसिने इन पहाड़ी तक आ कर उसे टकरा ना जाए, और वो इतना कहकर वहां से चला जाता है, यानि कि थर्ड आपरेशन का मतलब था कि जब तक बर्णम वुड का जंगल जो आ कर डंसिन पहाड़ी से ढ़ले ना मिल जाए तब तक मरना कर चाहता है कि यह कभी हो ही नहीं सकता क्या क्या कोई भी को इतना कापोंगे कर सकता है कि उसे वहां से‌ह से दो कोई प्रेड़ों को या ओकिया दे सकता है कि अपने जल से कड़ा कर चलो ऐऽाgender के घर करना ही नहीं चाहिए और इसका मतलब यह है कि मैं जो हूं जब तक जिन्दा रहूंगा तब तक की मेरी जो है भागय में लिखा है और मैं जो हूं साधारन मोथी मरूंगा लेकिन फिर भी जो है एक बात जानने के लिए उसका दिल धड़क रहा था और फिर वो कहता है कि क्या अपनी करामात से तू इतना बता सकता है तो बता क्या बैंको का पुत्र कभी भी इस समराज्य पर शासन करेंगे क्योंकि एक फ्रोफेसी जो कि उन विचिस ने पहले की थी कि बैंको की जो पुत्र है वो राजा बनेंगे तो मैकबेत के मन में जो है अभी भी वो डर सता रहा है तो मैकबेत उन से पूछता है कि क्या ऐसा होगा तो जो सभी कहते हैं जो सभी मतलब तीनों जो चुड़ाया ले थी वहापर वो कहती है कि अधिक जानने के इच्छा मत करो मैकबेत लेकिन मैकबित कहता है कि नहीं मैं सैटिस्फाई नहीं हूँ मुझे सैटिस्फाई होना है और मुझे इसका जवाब जो है मिलना ही चाहिए तो फिर जो है एकदम से आवाज आती है वहाँ पर और पहली विच कहती है दिखादो उसे, दूसरी भी कहती है शो, तीसरी भी कहती है शो यानि कि दिखादो उसे मुझे होने दो दुखी ही उसे च्षाया बन कर आओ और उसी तरह चले जाओ तबी जो है Macbeth देखता है A Show of Eight Kings यानि कि आठ राजाओं को वो देखता है आठ राजाओं का परदशन वो देखता है The Last with a Glass in His Hand और जो सबसे अंतिम समराटा उसके हाथ में एक गलास लिये हुए है और बैंको का घोस्ट जो है उसके पीछे पीछे चल रहा है तो Macbeth कहता है कि तू कौन है तू तो बैंको की प्रेता अत्म से मिलता हुआ लग रहा है चला जाए मेरे सामने से तेरे सिर पर जो यह इताज रखा हुआ है यह तो इस तरह लग रहा है जैसे मानो मेरी आँको को गरम लोहे की सलाके जला रही हो और तेरे उन बालों पर ओ दूसरे सिम्राट यानि कि वो जो आठ सम्राट देखता है उनमेंसे कहता है दूसरे सम्राट को कि यह जो तुम्हारे बालों पर सुनहेरा ताज रखा हुआ है यह ठीक पहले सम्राट का साही है तीसरा भी उसे तरह पहने हुए है तो वो कहता है कि तुम्हें क्यों दिखा रही हो चुड़ा लो फिर छोटा सम्राट यानि कि वो सारे जो सम्राट देखते हैं कि सबके जो सिर पर मुकुट रखा हुआ है और फिर वो आटवे समराट को देखता है उसके हाथ में ग्लास है और उसमें बहुत सारे समराट उसको दिखाई दे रही है जिसके जो दो दो चक्र है तीन तीन राज़दंड लेकर जा रही है वो यह सब देख रहा है और वो कहता है कि क्या यह सब सत्ते है और बैंको जो है मेरे उपर हस रहा है उसकी तरफ इसारा करके बता रहा है कि मैकबेथ यह है मेरे पुत्र और पौत्र और पिसाच वहां से चले जाते हैं यानि कि जो मैकबेथ को प्रोफेसिव जिसने बताई थी कि मैकबेथ राजा बनेगा लेकिन जो बैंकों के पुत्र हैं वो आगे राजे करेंगे तो ये सब जो है वो ही मैकबेट को दिखाता है कि बैंकों के जो पुत्र हैं और जो पोत्र हैं वो राजा बनेंगे मैकबेट पूर से हैं कि क्या यही होगा तो पहली डाइन कहती है हाँ सब ऐसा ही होगा लेकिन मैकबित तू इतना चिंता और आश्रे में क्यों बढ़ा हुआ है फिर वो कहते कि आओ भेनो हम उसे चचे खेल दिखाए और खुश करे और फिर वे जो है डाइने जो जुडैल्स थी वे तिनों जो है वे नाचती है और वहां से वो डिसैप्यर हो जाती है वहां से वो चली जाती है मैकबित कहता है कि कहां गई वे कहां गई वे कहां चली गई उसे बहार से कोई आवाजे सुनाई देती है वो कहता है कि कौन है बहार अंदर आओ तब हमाँ पर लैनॉक्स आता है लैनॉक्स पूछता है कि क्या हुआ समराट की क्या आ गया है तो मैकबेट कहता है क्या तुमने उन विचिस को कहीं देखा है लेनुक्स कहता है नहीं तो मेरे स्वामी मैंने तो नहीं देखा तो मैकबेट कहता है क्या वे तुम्हारे पास से होकर नहीं गई लेनुक्स कहता है नहीं बिल्कुल नहीं स्वामी फिर मैकबेट कहता है कि अच्छा लेकिन मुझे तो कुछ घोडे की टापे सुनाई दी थी क्या कोई इधर आया था तो लैनुक्स कहता है हाँ जी दो या तीन दूथ स्वामी है सोरी तो या तीन दूथ है स्वामी जो आपको ये खबर देने आये हैं कि मैकडफ जो है वो इंगलेंड भाग गया है मैकबेट कहता है क्या इंगलेंड भाग गया लैनुक्स कहता है हाँ जी मेरे स्वामी वो इंगलेंड चला गया है फिर मैक बेट जो है मन में सोचता है कि तू तो मुझसे भी आगे भाग रहा है मैक डफ और मेरे इरादे को पूरा होने से रोक रहा है लेकिन जब तक मेरे इरादे पूरे नहीं हो जाएंगे तब तक मैं कोई भी लापरवाई नहीं करूंगा और वो ये सोचता है कि मैं मैकडफ के जो है महल पर अचानक छापा मारूंगा और उस फाइब को मैं बांध लूँगा उसकी और बच्चो और जो भी होगा उसके पास उन सब को मैं मार दूँगा फिर वो लूँग से कहता है कि वे दूँद कहा है चलो मुझे उनके पास ले चलो और यहाँ पर जो है फस सीन खतम होता है सीन सेकिंड स्टार्ट होता है और यहाँ पर जो है हम मैकडफ के कैसल को देखتे हैं युअ कि बह already been a फिर नहींTube है यहां पर हम देखते हैं लेडी मैकटफ को और उसके बेटे को और रोज को लेडी मैकथ जो है लेडी मैकथ को पता चैला है कि उसके जो हस्बेंड है जो मैकथ है वो इंगलेड चले गए है तो लेडी मैकथ कैह रही है कि वो चोड़ कर क्यों चले गए वो देश चोड़ कर क्यों भाग गए उन्होंने ऐसा क्या किया था लेकिन रोस जो है उनको समझा रहा है वो कह रहा है कि आपको जो है पेसेंस रखना चाहिए लेडी मेकड़ कहती है कि क्या उसने पेसेंस रखा वो तो हमें चोड़ कर चले गए अ लेकिन रोस कहता है कि आप नहीं जानती उनका इस तरह से भाग जाना उनकी बुद्धी मानी है ना कि डर नहीं है उनका ये उनकी बुद्धी मानी है तो लेडी में एक डिप कहती है कि बुद्धी मानी कि यही बुद्धी मानी है कि ऐसे जगा पर जहां से उन्हें खुद भा लेकिन रोस कहता है कि रोस फिरसों से समझाता है कि आप अपने आपको संभाली आपकी पती ऐसा नहीं है आपकी पती जो ऐसे नहीं है मैं सच कहता हूँ वे बहुती बुद्धिमान है बहुती महान है और उन्हें पता है कि जो समय की कुरूर करती है वो उनको अच्छे तरह स पेंचानते हैं बस उससे यागे कहने के मुझे कोई हिम्मत नहीं होती ही लेकिन मैं जो हूँ इतना ही कहूंगा कि वह इस वाशगाती नहीं है और इतना कहकर जो है रोस वहाँ से जाता है वं कहता है कि आ प्रिशान मत हो यह जो कुछ होगा सही होगा आप अपने पती पर शक मत कीजिये और इतना कहकर वहां से चला जाता है फिर लेडी मैकडव दिखाती है जो अपने बेटे से बाते कर रही है और वह अपने बेटे से कहते है कि बेटा तुम्हारे पिता तो जो है चले गए अब तुम क्या करोगे अपने जीवन के दिन कैसे बिताओगे तो जो है उसका जो पुत्र है वो कहता है कि मा मैं उसी तरह अपने दिन बताओंगा जैसे पक्षी अपने जीवन के दिन बिताते है यानि कि भगवान जो मुझे देगा उसे से मैं अपना जीवन बताओंगा पक्सी भी तो इसी तरह जीवित रहते हैं उसकी मा को जो है बहुत दुख होता है कि मेरा बेटा किस तरह से बाते कर रहा है लेकिन बेटा कहती है कि बिना पता के तुम इस दुनिया में कैसे रहोगे पुत्र कहता है कि बिना पता के तुम कैसे रहो तो लेडी मेकडव कहती है कि वही जो वचन दे कर उसके विरूध कारीय करता है तो बेटा कहता है कween May MAS qui and Tea Al कि इसा करने वाले सभी विश्वास काती हैं लेडी मेकडव कहती है हाँ ऐसी सभी विश्वास काती होते हैं उन्हें तो फासी के तक्ते पर लटका देना चाहिए वे दोनों आपसे बाते कर ही रहे होते हैं तभी जो है एक दूत मापर भागता हुआ आता है वो कहता है कि भगवान आपको बचाए आप मुझे नहीं जानती लेकिन मैं आपको अच्छी तरह जानता हूं और मुझे डर है कि कोई खतरा आपके सिर पर आने वाला है आप मेरी बात मानिये और यहां पर एक पल भी मत रहे है फोरान अपने बच्चे को लेकर अपने जीवन की रक्षा के लिए यहां से भाग जाए क्योंकि मौत आ रही है मैं जानता हूं और आप यहां से चली जाए भगवान आपकी रक्षा करे और वो इतना कहकर वहां से चला जाता है लेकिन लेडी मैकड़ कहती है कि मैं कहां बहाग कर जाओ मैंने किसी का क्या बिगाड़ा है मैंने तो किसी को कुछ भी नहीं कहा तो फिर मैं कहां जाओं तभी जो है वो देखती है कि कौन हो तुम यानि कि वहापर जो है कोई आता है तभी देखता है कि वहापर जो है मर्डर्स परवेश करते हैं और वे मर्डर्स जो है लेडी मेकड़फ से पूछते हैं कि तुम्हारा पती कहां है लेडी मकड़ कहती है कि मुझे नहीं पता वे कहां चले गई है और तभी जो है वो मकड़िफ जो मतलब मर्डर्स थे वो कहते हैं कि वो तो विस्वास गाती है लेकिन उनका बेटा कहता है कि तू जूट बोल रहा है कोई जूट कोई बदमास है मेरे पिता ऐसे नहीं है लेकिन वो जो हत्यारा है वो तभी उस बेटे को उस पुत्र को जो है मैगडफ के मार देता है और जो बेटा वो चिलाता है कि मा मा तुम भाग जाओ यहां से अपना जीवन बचाओ यहां से भाग जाओ लेकिन लेडी मैगडफ जो है मैलकूम के बाग जैब से मैलकूम और अपने वाग वा धाग गया था और मैगडफ भी जो है मैगड़ के पास ताकि वो मैलकूम के कर सके और वो दोनों जो है बाते कर रहे था मैलकम कहते हैं कि चलो किसी और जंगा पर चले और कुछ दिर वही आसु बहा कर अपना जी हलका कर ले मैकडेफ कहते हैं कि नहीं तुम आसु क्यों बहाओगे इससे तो अच्छा ये है कि हम जो है तलवार ले और बहादूर की तरह लड़े और अपने उस दुखी देश को आजात कराएं जो हमारा जनमसित अधिकार है वो दोनों जो है आपस में बाते करते हैं पहले तो मैलकम को विश्वास ही नहीं होता है मैकडेफ पर लेकिन मैकडेफ उसे समझाता है कि मैं विश्वास काती नहीं हूँ आप मुझ पर विश्वास कर सकते हैं और मैकडेफ बताता है कि मैं अपने बीबी और बच्चों को भी छोड़ आया हूँ हाँ तो मैलकम कहता है कि तुमने ऐसा क्यों क्यों क्या तुमने अपने बीबी और बच्चों को वहां क्यों छोड़ दिया उन्हें अकेला और निसाय तुमने क्यों छोड़ दिया इसका मतलब तो यह है कि तुम अच्छे आदमे नहीं हो तुम उन्हें भी छोड़ कर आ गए लेकिन मैकड़फ कहता है कि ठीक है अगर तुम ऐसा सोचते हो तो मैं यहां से चला जाता हूँ लेकिन मैं वैलकॉम कहता है कि मेरी बात का बुरा ना मानो जो कुछ भी मैंने तुम से कहा वे पूरी तरह तुम पर सक करके नहीं कहा है मैं जानता हूँ कि हमारा जो देस है वो इस वक्त बहुत ज़्यादा जो है जुमों के पंजों की नीचे दबा हुआ है और जो प्रानी है वो हाँ पर रो रही है उनके सरीरों से खून बहरा है और इसलिए जो है मैं बहुत परिशान हो गया हूँ जहां तक मैं सोचता हूँ कि कुछ लोग जो इसकोर लैंड में है वो मेरा साथ देंगे और इधर के जो इंगलैंड के उदार समराठ है उन्होंने भी जो हाजारों की संख्या में साइनिक मेरे साथ बिजने का वादा किया है और इसी और मैं जो हूँ जाकर मैकबेट से लड़ूँगा और उसे मैं मार दूँगा यहां पर एक लाइन आती है जो बहुत इंपोर्टेंट है इंपोर्टेंट है जो है मैं जो है मैलकुम को मैपड़ पर विश्वास हो जाता है कि यह जो है मैकड़ विस्वास गाती नहीं है यह बल्की मेलकॉम का साथ देगा तो मेलकॉम कहता है कि ठीक है मुझे तुम पर विस्वास हो गया है तब ही वहाँ पर एक डॉक्टर आते हैं तो मैलकॉम उस डॉक्टर से पूसते हैं कि क्या आज समराट राजमेल के बाहर आएंगे तो डॉक्टर कहते हैं कि हाँ आवशे आएंगे क्योंकि कुछ जो दुखी और बिमार लोग हैं वो बाहर खड़े हुए हैं अपने इलाज के लिए उनकी परदिक्षा में ठड़े हैं और यहां पर हमें पता चलता है कि जो इंगलेंड के समराट हैं जो इंगलेंड के राजा हैं वो बहुत ही प्यूर हैं और इतने प्योर हैं वो कि अगर कोई बीमार भी इनसान है और उनको छूले तो वो ठीक हो जाता है कि अगर कोई प्यूले इनसान है और भी आगर कोई भी स्टार के अगर कोई भी सो अगर के खार की जा इनसा है झाल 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 एक्ट फाइव सीन फर्स्ट मैक बैट के फूर एक्ट कम्प्लीट हो चुके है फाइव और फाइनल एक्ट जो है मैक बैट का स्टार्ट होता है इसमें जो है हम देखते हैं एक कैसल का एक रूम देखते हैं जहाँ पर कि एक डॉक्टर है और एक जेन्टल मूमेन है यानि कि जो लेडी मैक बैट है उसकी दासी और एक डॉक्टर वहाँ पर बाते कर रही है Act 5 के Scene 1st में हम Lady Macbeth की बीमारे के बारे में जानेंगे तो जो है एक बीमारी हो गई है वो नीदों में वो नीद में चलती है और नीद में जो अपस में अपने आप से वो बाते करती है तो जो डॉक्टर और उसकी जो दासी है वो यहाँ पर जो है Lady Macbeth की बीमारे की ही बाते कर रहे है और हमें पता चलता है कि डॉक्टर को जो है दो दिन हो चुके है और वो देख रही है Lady Macbeth को लेकिन Lady Macbeth ने ऐसा कोई साइन नहीं दिखाया है मतलब वो नहीं चली है तो डॉक्टर जेन्टल वोमें से कहते है कि दो नाइट हो गई है मैं देख रहा हूँ लेकिन तुम्हारे रिपोर्ट में कोई भी टूथ नहीं है और तुम्हारे हिसाब से वो पिछली बार कब जो है उसने जो है नाइट सोते हुए मतलब उसके बाद उन्होंने अपनी अलमारे को खोला फिर कुछ पेपर्स को उन्होंने फॉल्ड किया उसके ओपर कुछ लिखा उसे पढ़ा और फिर उसके बाद उसे सील कर दिया यानि कि इस पर मोहर लगा दी और फिर वापस वो बैट पर आकर लेट गई और ये सब जो है उसने अपनी नींद में किया था यानि कि जब यो ये काम कर रही थी तो उस वक्त जो है वो बहुत गहरी वो नींद में थी तो डोक्टर पूसती है कि क्या इसके अलावा भी वो कुछ और करती है क्या तुमने कुछ सुना उसे कहते हुए तो जन्टल वोमेन कहते है कि हाँ लेकिन मैं वो आपको नहीं बता सकती तो डोक्टर कहते है कि नहीं तुम्हें मुझे बताना चाहिए तो जन्टल वोमेन कहते है कि नहीं आपको क्या मैं तो किसी को भी नहीं बता सकती क्योंकि मेरे पास कोई proof नहीं है जो मैंने सुना उसके अगर मैं वह बताओं तो उसे थाबित करने के लिए मेरे पास कोई proof नहीं है तो वो दोनों बाते करी रहे थे तब भी जो है Lady Macbeth आती है और वो कहती है फिर Gentle Woman कि देखो वो आ गई और देखो वो कितनी गहरी नींद में है इस वक्त उसको जाकर पास से देखो तब ही डोक्टर पूछता है कि वो जो है लाइट लेकर क्यों आ रही है तो जेंटल वूमेन कहती है कि जो ये लाइट है ये हमेशा उसी के पास रहती है और ये उतकी जो है कमांड है मतलब इसकी आदेस है कि जो लाइट है वो हमेशा उनके पास होने चाहिए लाइट कभी बंद नहीं होने चाहिए तो डॉक्टर कहते हैं कि देखो उसके आँके खुली हुई है तो जेंटल मूमेन कहते हैं कि हाँ उसकी आँके खुली हुई है लेकिन वो उसकी जो सैंस है वो सोई हुई है यानि कि वो अपनी सैंस में नहीं है भले उसकी आँके खुली हुई हो फिर डॉक्टर देखते हैं कि वो जो है अपने हाथों को रगड़ने लगती है लेडी मैकबेथ जो है नीद में है और वो जो है नीद में ही बोले जा रही है वो कहती है कि ये रहा स्पोर्ट ये रहा स्पोर्ट देखो एक दो कितने सारे स्पोर्ट है फिर वो कहती है कि फी माई लोड फी एस सोलजर और अफरेट की तुम डर क्यों रहे हो what need we fear, who knows it कि हमें जो है किसे डरना चाहिए किसे पता है कोई भी नहीं है जो हमारी पावर को मतलब जो हमारी पावर को जो है वो नस्ट कर सके और फिर वो कहती है कि किसने सोचा होगा कि इतने बुड़े व्यक्ति में इतना सारा ब्लड होगा यानि कि यहाँ पर वो डंकन की बात कर रही है क्योंकि उन्होंने डंकन को मारा था तो वो कहती है कि Yet who would have thought the old man to have had so much blood in him कि किसने सोचा होगा कि इतना सारा ब्लड होगा दोनों जो है डॉक्टर रोजेंटल वुमेन उसको देख रहे हैं और लेड़े मैगवेथ फिर कहती है यानि कि यहाँ पर वो मैगड़ेफ के बारे में बाते कर रही है उसकी एक वाइफ थी वेर इसी नाव अब वो कहा है क्या हमारे हाद कभी साफ नहीं होगे कि और जादा मत करो मतलब वो जो है अब उसको जो है एक तरह से ये ड्रीम आने लगे है जो कुछ उन्होंने किया था डॉक्टर जो है उसकी बातों को सुनकर आश्च्रे चेकित है तब ही जो है जेंटल वूमेन कहती है कि उसको जो नहीं बोलना चाहिता है वो भी उसने बोल दिया और हेवेन ही जानता है गोड जानता है कि उसने क्या क्या है फिल लेडी मेकबेट जो है बोलती रहती है वो कहती है कि यहाँ पर तो जो है अभी भी ब्लड की स्मेल आ रही है और यहाँ पर भी एक को इंपोर्टेंट लाइन है कि अरब के मैं जितने भी परफ्यूम यूज कर लूँ लेकिन मेरे हाथों को वो स्वीट नहीं कर सकते मेरे हाथों से जो है परफ्यूम की खुस्बू नहीं आ सकती क्योंकि मेरे हाथों में अभी भी ब्लड है ब्लड की जो है इसमेल है अगर आपको याद हो एक्ट सेकिंड, सीन सेकिंड में, लेडी मेक्बेट ने ही कहा था, कि बस एक थोड़ा सा पानी और हमारे हाथ धूल जाएंगे, यानि कि जब मेक्बेट अपने बलड़ी हाथों को देखकर बहुत जादा दुखी हो रहा था, तो लेडी मेक्बेट ने उसे कहा था, कि इसमें जो है डणने की क्या बात है वोट इस जन इस जन की जो हो गया हो गया और केवल थोड़ा सा पानी और हमारे हाथ धुल जाएंगे और हमारे सारे पाप भी धुल जाएंगे लेकिन यहाँ पर जो है लेड़ी मेकबेट भी करें तो डोक्टर कहते कि यह बिपारी तो जो है मेरी मतलब सामर्ते से बाहर है और मैंने जो है देखा है बहुत से लोगों को जो की नीद में चलते ते और जो की अपने बिस्तर पर ही मर गए फिल लेड़ी मेकबेट आगे बोल रही है वो नीद में ही है और बोले जा रही है वो कहते है अपने हाथ दोलो अपने नाउटगाउन को पहनो इतने जो है चिंतित मत दिखाई दो मैं तुभे फिर बता रही हूँ बैंको को जो है दफना दिया गया है वो अपनी कबर से उठकर नहीं आ सकता और डोक्टर जो है आपर फिर से चकित हो जाता है कि अच्छा ऐसा भी यानि कि यह भी जो है मतलब यहां पर जब सब कुछ रिवील हो जाता है एक तरह से डोक्टर के सामने कि क्या-क्या जो कांड है वो मैगबेट और लेडी चलो और यहाँ पर वो कहते हैं कि जो हो गया है अब हम उसको अंड़न नहीं कर सकते यह भी जो है एक तरह से अग्जमौरन है मतलब उस चीज़ का जो पहले लेडी मैं बत्ते कहा था एक सीन सेकेंड में कि वोट इस ड़न इस ड़न कि जो हो गया है हो गया है लेकिन हम उसको उंडन नहीं कर सकतें तो चलो फिर अपने विस्तर पर चलो और वो यहां से चली जाती है डॉक्टर पूर सा है कि क्या है वैं अपने विस्तर पर जाएगी, तो जेंटल वूमेन कहते हैं कि हाँ, बिल्कुल, फिर डॉक्टर कहते हैं कि यह बहुत ही, मतलब अलग बिमारी है और इसे जो है भगवान ही बचाए, गोड़ जो है हमें माफ करें, और उसका ध्यान रखना कोई भी ऐसी चीज और यहाँ पर जो है एक्ट फाइव का सीन फर्स्ट खतम होता है अब एक्ट फाइव, सीन सेकिंड स्टार्ट होता है, डंसिन एन हिल के पास है, और यहाँ पर जो है लेनोक्स और एंगेस को हमें दिखाया जाता है, साथ में जो है कुछ और Scottish, Senai, Scottish जो है सैनिक है जैसे मैंटियत, कैथनीज और कुछ और सैनिक है वो रंग भी रंगे जंडे ले हुए है और वो वहाँ पर आते हैं अब जो मैंटियत है मैंटियत कहता है कि अंग्रेजी सेना है जो पास आ गई है और मैलकॉम और उसके जो अंकल है सीवाड और बैकड़ वो सब जो है उनको लीड कर रहे है उनमें जो है बदले की आग जल रही है और ठीक भी है बदला की आग तो उनमें जलनी चाहिए क्योंकि उन्हें गहाओ भी तो भोट से मिले हैं और उनसे तो कोई मरा हुआ आदबी भी होता तो वो भी जो है तेजित हो जाता जितने घाव उन्हें मिले है फिर एंगस कहता है कि चलो वर्णम बन तक चले उसी रास्ते से वे आ रहे हैं वहीं चलकर हम उनसे मिलेंगे यानि कि वो जो डंसेंड में है यह सब और यह जो है उनके मैकबेट के खिलाफ हो गए है और यह जो है अब मैकडफ और मालकुम जो अपनी सेनाई लेकर आ रहे हैं उनसे मिलने जा रहे हैं कैतनीस पूचता है कि क्या तुम मेंसे किसी को पता है कि क्या डोनल बेन भी अपने भाई के साथ है तो लेनॉक्स कहता है नहीं वे उसके साथ नहीं है मुझे उन सब के नाम पता है जो भी साथ है एक तो सिवाड का पूत्र है और इसके अलावा बहुत से ऐसे नव्यूवक है जो पहली बार जो है लड़ाई करेंगे जो पहली बार जो है अपने रन कोसल का परीचे देंगे फिर जो है मैटियन्थ मैटियंथ तो उससे पूछता है मैटियंथ पूछता है कि What does the tyran त यानी कि मैक्बेट को टारं आइरण कहता है और वो कहता है कि वो टारेंटिसम में क्या कर रहा है तो कैथियन्स कहता है कि वो तो जो है डंसेन के जो विसाल किला है उसके नाके बंदी कर रहा है मजबूती के साथ और कुछ लोग तो कहते हैं कि वो पागल हो गया है और कुछ तो उसे इतनी घणा नहीं करते वो कह रहे हैं कि पागल पर नहीं ये बहदुरी का नसा है लेकिन अब मतलब ये है कि कुछ तो उसे पागल बता रहे है और कुछ बता रहे है कि ये उसके बहदुरी का नसा है तो एंगिस कहता है कि अब तो उसे ऐसा लग रहा है मानो दबी हुई हत्याए उसके पास आकर पुकार रही है और उसका तो विस्वास जो है मतलब एंगिस कह रहा है कि मेरा विस्वास तो है लोगों से अब उठता जा रहा है और जो लोगों का विस्वास है वो भी मैकबेट पर से उठता जा रहा है और सब जो है विद्रो करना चाहते हैं और मैकबेट अगर किसी को कोई आग्या देता है तो वो दबाव और मजबूरी के कारण ही उसका पालन कर रही है नहीं तो मैकबेट के लिए प्रेम किसी के अंदर नहीं रह गया है यानि कि अब मैकबेट सब के दिल से निकल गया है तो मैटियत कहता है कि अब तो जो है कि अब तो जो उसकी बोड़ी है ना वो भी उसके साथ रहने से मतलब परिशान है कि अब तो उसका सरीर भी उसके साथ नहीं रहना चाहता क्योंकि वो कभी पागलो की तरह चोक उठता है कभी बैठ जाता है तो इसमें उसके सरीर का क्या दो तो सब उसके mental situation के वज़े से हो रहा है उसने जो काम किया है जो गलत काम किया है इसके वज़े से जो है उसकी mental situation खराब हो गई है तो इसलिए जो अब उसकी बोड़ी है वो भी उसके साथ नहीं रहना चाहती तो फिर कहते हैं जो कहते हैं चलो अच्छा है जो हमारा सवचा समराथ है हमें जो है उसके प्रती अपने करतवे का पालन करना चाहिए और हमें चल जो बर्णम जंगल है उसके और चलते हैं और वहां से मार्श करते हुए चले जाते हैं तो यह जो चोटा सा सीन है यह हमें final battle के ओर लेकर जा रहा है यह हमें दिखा रहा है कि अब जो है battle होने वाला है final battle जो है आने वाला है और यहां पर जो है स्कॉटिस नोबलमेन थे जो तक जो बर्णम वूड है वो आकर डंसन हिल से नहीं टकरा जाता तब तक मैकबेट को कोई नहीं हरा सकता तो बर्णम वूड वो ही वूड है यानि कि जो प्रोफेसित ही विचिस की वो जो है सच होने वाली है act 5 scene 3rd स्टार्ट होता है act 5 scene 3rd में जो हम डंसन हिल में देखते ह कैसल का एक रूम महाँ पर मैकबेट आता है एक डॉक्टर है और कुछ अटेंडेंट्स है यानि कि कुछ उसके सेवक हैं तो मैकबेट कहता है कि अब मेरे पास कोई और रिपोर्ट मतलाओ जाने दो छोड़ने दो उन सब को हमें अकेला यानि कि जो हमारे मेरे पास से जा र ह्ना आता तब तक तो मुझे कोई मार रहिं नहीं सकता मुझे कोई हरा कर Ale कि मैलकॉम चोर्य मुस्ति retard , वह तो एक ठ्होटा सा बच्चा है मुझे और मुझे याद है उन्साच में कहा था जो नियुके वेड़ने क्या होग्ति दुरही आदमिए कभी नहीं मार सकता है तो हो जाएगा जाओ तुम सब यहां से चले जाओ हमें अकेला छोड़ दो और तुम सारे जाकर अपने अंग्रेजी फोज के साथ मिल जाओ तब भी हमारा कुछ नहीं हो सकता हमें तुम किसी भैसे नहीं ला सकते तब भी जो है एक सेवक वहाँ पर आता है और अपने जो तुम्हारा फेस है इसे काटों से छेदे जब तो कि खून निकल जाए और उस खून से तेरे चेहरे का पीला रंग है यह मिट जाएगा फिर तुम डर्पोक दिख रहा है यानि कि उसको जो चेहरा था पीला सा पड़ा हुआता जो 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 बैट सा जाता है मैगबत सोटन को देखते हैं सोटन आया हुआ है तो वो सोटन से कहते हैं कि जब भी हम तुम्हें देखते हैं तो हमारा दिल बैट सा जाता है और यह जो आकर्बन होगा यह या तो जो है हमारे सुक को हमेशा के लिए निश्चिन्त कर देगा यानि कि या तो जो है मैं जीत जाओंगा तो मैं जो हूँ सबसे निश्चिन्त हो जाओंगा या फिर मुझे जो है इस राज यहांसन से नीचे गिरना होगा और मैं जो हूँ अब तक बहुत दिनों से जीवित हूँ अब तो ऐसा लगता है कि मेरी जो जीवन है उसका सरतकाल आ गया है और मेरी जो सक्तिया है वो पज़ड की तरह मेरा साथ छोड़ रही है जैसे जो लोग है आपने बुढ़ापे के बारे में सोचा करते है पहले तो विश्वास नहीं करते कि अब हमें कोई प्रेम करता है या फिर किसी के हर्दे में हमारे लिए तरह सम्मान बचा है कि वे हमारे आगे का पालन करे लेकिन अब ऐसा नहीं है यानि कि मुझे विश्वास नहीं था कि ऐसा भी हो सकता है लेकिन ऐसा हो गया अब कोई भी नहीं बचा है जो मेरे आगे का पालन करे या मुझसे प्यार करे कोई भी नहीं सेटन हमारे सारे साथी सैनिक कोई भी हमारा साथ नहीं देगा और वो सब जो है हमसे धूर चले गए है फिसी टोन कहता है कि महाराची किया आगया है जब तक की मेरा सारा मास नीचे ने गिर पड़े तब तक मैं लड़ूँगा फिसी टोन कहता है कि लेकिन अब इसकी जुरोत नहीं है महाराच मैक बेट कहता है कि नहीं हम अभी उसे पहनेंगे यानि कि हम अभी मतलब वो तयार होने लगता है लड़ने के लिए और वो कहता है कि हम अभी तयार होएंगे और बहुत जादा गुर सवारों को भेज दो ताकि वो चारों तरफ चक्कर लगाए और जो भी डर की बात करता हुआ मिले उसको वो तलवार से मतलब वो तलवार से उसको मार दे यानि कि वो कहता है कि जो भी मतलब चक्कर लगाए सारों को देखे पूरी कंट्री में वो गूम जाए और जो भी इनसान ऐसा लगे जो डर रहा हो रॉडर के बाते कर रहा हूँ, उसको जो है, वहे पर मार दो, और फिर वापना जो है आरमर मांगते हैं, यानि कि वह अब तयार हो रहे है लड़ाई के लिए, तब लुग्दे लाज आ जाते हैं, और डॉक्टर केहते हैं कि डॉक्टर मतल想 कि उसको टोक्टर में है कि बीमा ठीक करो और यहां पर एक लाइन आती है प्लक फॉर्म दा मैमोरी एरूटिड सोरो यह भी जो है इंपोर्टेंट लाइन है प्लक फॉर्म दा मैमोरी एरूटिड सोरो रेज आउट दा रिटन ट्रबल्स ओप दा ब्रेन यानि कि जो भी दुख उसके अंदर जड़ जमाई हु है उनको तुम मिटा डालो डॉक्तर कहता है कि इस हालत में तो बिमार को खुद अपने देखबाल करनी चाहिए स्वामी तो फिर मैगमेट को गुसा आ जाता है तो मैगमेट कहता है कि ठीक है फिर तुमारे सारी दवाईया है ना इसे कुट्तों के सामने फैक दो हमें किसी कि जो डॉक्टर है और जो इतने भी थेन हैं वो सब हमें छोड़कर जा रहे हैं और जल्दी आओ सिटर्न हमारे पास आ जाओ जो है तयार होने लगते हैं अपने युद के लिए और कहते हैं कि हमें हमारा कोच बना दो और जब तक जो है वर्नम वुड स्वेम उटकर डंसिन इन हिल तक नहीं आएगा तब तक तो हमारी बरबादी और मोध हो ही नहीं सकती और जो डॉक्टर है वो अपने आप से बाते कर है वो बोलता है कि बस एक बार जो है मैं से दूर बचकर निकल जाओं तो कुछ भी कोई भी बड़ा लाला चो कुछ भी हो मैं यहां पर वापस लोटकर नहीं आऊंगा और यहां से जो है अब यह सीन खतम हो जाता है नाव सीन फॉर्थ स्टार्ट होता है सीन फॉर्थ पे ह बर्णम वन के पास वाली जगा को देखते हैं वहाँ पर जो है नकारों के आवाज आ रही है रंग बिरंगे जंडे ले हुए है सेनिक वहाँ पर जो है वैलकॉम है और ओल्ड सीवाड है उसका जो है बेटा है मैक्टफ है मैटियत कैथनिस एंजिस लैनोक्स जो कि हमने दे इसमें फिर से सुख और शान्ति होगी और किसी तरह का भै नहीं होगा फिर पैतियत कहता है कि हां बिल्कुल आप सही जानिक कह रहे हैं इसमें तो कोई डाउट ही नहीं है तब एक रोड़ को ऑन जो काट ले हो और उसको अंपने सामने करकर चले तो इस तरह सो हम चिप रहेंगे, और शिपे रहने से जो है हमारे ताकत का अंदाजा दुस्मन नहीं लगा सकेगा, ठीक, ठीक की हम किते हैं, और जुस्मन कि जू जासुस होंगे हमारे बारे में जाकर कबर देंगे, सब जूर निकलेगी, तो सेनिक कहते है कि ठीक है जो आगया स्वामी तो यहाँ पर प्रोफेसिस अचोती हुई दिखाई दे रही है जो की विचिस ने कही थी कि जब तक वर्णम हूड आकर डंसीने उन हिल से नहीं डेकरा जाता तो वर्णम हूड तो पुरा का पुरा उटकर नहीं जा सकता लेकिन जो सैनिक है वो पेड की जो जाड़े है वो काट लेते हैं और अपने आगे जो लगा कर उसे चलते हैं तो इसका मतलब जितने भी पेड थे ऐसा लगता है कि पेड जो है सब चल कर डंसिनेन हिल के पास आ रहे हो और सिवोर कहता है कि वो अत्याचारी तो अभी तक डंसिनिन में ही है और शायद वह इसे भी बरदास्त कर ले कि हमने उसके चारों तरब खेरा डाल लिया है इसके सिवाए तो हमें और कुछ भी नहीं पता मैलकॉम कहता है कि यही तो वो आसा करता है क्योंकि जब भी मोका देखेगा तो क्या चोटा क्या बड़ा सब उसके विरुद विद्रो कर उठेंगे यानि कि जब भी मोका मिलगा सब उसके विरुद विद्रो कर देंगे और सच तो यह ही है कि कोई भी सची हर्दे से उसकी सेवा नहीं करता बलकि दबाओं में ही उसे करने पड़ती है बैकड़ कहता है कि जब तक यूद का परिणाम ना निकल आये तब तक हमें ऐसे विश्वास के साथ यह नहीं कहना चाहिए इस बीच हमें चाहिए कि हम पूरी तरह से अपने यूद की तयारिया करें यानि कि जब तक परिणाम नहीं आता तब तक हमें कुछ नहीं सोचना चाहिए हमें मतलब अपने तयारी करने चाहिए तो सिवार कहता है कि अब वे समय पास आ गया है जो हमें पूरी तरह से बताएगा कि हमने क्या पाया और क्या खोया यानि कि अब समय आ गया है अब परिनाम जो है निकलेगा कि हम जीतेंगे या हम हारेंगे और जो सेना है वो मार्च करते हुए जाती है और यहाँ पर सीन फॉर्थ खतम हो जाता है अब हम एक्ट फाइव का सीन फाइव देखते हैं राजमहल के भीतर डंसीनेन वहाँ पर हम देखते हैं मैकबेथ को मैकबोथ मैकबेथ और सेटोन देखते हैं करते हैं तो बेक्वेट केहता है कि भार की दिवार पर जो है हमारे जहन्डे फेरा दो और अभी तक तो यह ही चला रहे थी कि दूस्मन आ रहा है लेकिन हमारे जो मजबूत किला है नां उनकी कोशिसों पर हंसरा है डालने दो उने गेरा मत अटाऊं ऊंप सपता चे से विसरम तरब कर मरना जाए कास आज उनके साथ अगर हमारे सेना ये मिलना जाती तो हम उनका डटकर मकाबला करते और यहां से जो है उन्हें सीधे अपने देश इंग्लैंड भागना पड़ता तभी जो है उन्हें कुछ औरतों के रोने के आवास सुनाए देती है तो वो प लेकिन अब मैं डर को पुरी तरह पी गया हूँ तब ही सिटोन कव पुने परवेस होता है सिटोन वहापर आता है यह कौन चिलाया कहां से यह आवाज आई है तो सिटोन कहता है मेरे स्वामी महरानी का सवर्गवास हो गया है यानि कि जो लेड़ी मैकबेती उसकी डेथ हो लेड़ी है तो मेकबेत कहता है कि वो चली गई कास इसके कुछ दिन बाद ही वह जाती और मैं यह भी सुनता तो उसके लिए ठीक वक्त भी होता यानि कि अभी नहीं उसे मरना चाहिए था कुछ दिर बाद वो मर जाती तो शायद सही भी होता तुमारो तुमारो एंड टु अभी जोड़ी है और अपन देस्टेच और देन इस ही अर नोमोर इस अ टेल तोल बाय एन एडियट फुल अफ्ट एंड फ्यूरी सिंग्निफाइंग नथिंग यानि की जीवन है यह यह तो केवल एक वोकिंग शाड़ो है एक चलती हुई परच्छाई है और जो जीवन ज तो ऐसा लगता है किसी इडियट ने ये बताई है और ये साउंड और फ्यूरी से ये फुल है जिसका कोई भी महतु नहीं है जीवन एक चलती हुई छाया है उसी अभीनेता की तरह है जो कि कुछ चनों के लिए रंगमच पर आकर हसता है रोता है और फिर हमेशा से उसके सामन देगा तो इसी तरह जो है लाइफ है और ये तो मुर्खों की कहानी है कही हुई जिसमें धवनी और भावनाई है लेकिन उसका कोई भी अस्तित्फ नहीं है सिगनिफाइंग नथिंग तो ये लाइन जो है बहुत इंपोर्टेंट है लाइफ इस बटे वाकिंग शाड़ो पूर प्लेयर और इट इस ए टेल टोल बाई एन इडियट फुल अफ साउन और फ्यूरी तभी एक मैसेंजर आता है और मेकवेट जो कहता है तुम भी अपनी जी भी लाने आ गए कहो क्या कहने आए हूँ तो दूद कहता है कि मेरे महराज मैं जो कहना चाहता हूँ जो मैंन देखा है मैं नहीं जानता कि मैं उसे कैसे कहूँ तो मैकवेट कहता है कि हाँ हाँ बोलो तो दूद कहता है कि नहीं स्वामी जब मैं पहाड़ी पर खड़ा होकर पहरा दे रहा था तो जैसे ही मैंने वर्णम वन के और देखा तो मुझे ऐसा लगा कि मानो पूरा वन उठक चला आ रहा हूँ तो मैकबित कहता है कि तुम जूट बोल रहे हो तुम कहता है नहीं माराच अगर मेरी बात सच नहीं हो तो मैं कोई भी दंट सहलूंगा मैं ऐसे तीन मील की दूरी में देखिए मैं सच कहता हूँ स्वामी वर्नम जो जंगल है वो चला आ रहा है मैकबित कहता है कि अगर तुम्हारी बात जूट निकली तो समझ लो पहला पेड जो भी हमारे आखों के सामने आएगा उसी पर हम तुम्हें जीवित लटका देंगे और उस वक्त तक रहने देंगे जब तक कि भूख प्यास से तुम तड़फ तड़फ कर मरना जाओ और अगर तुम्हारी बात सच निकली तो तुम हमारे साथ यही वेवार करना हमें कोई शिकायत नहीं होगी और मैकबित जो है अब अंदर यंदर डर भी रहा है वो कहता है कि लगता है उन पिसाचों की बाते तो ठीक निकल रही है लेकिन फिर भी वो कहता है कि डरो नहीं मैकबित जब तक वन डैंसिन की और आता दिखाएना पड़े तब तक मत डरना लेकिन जो वन हो तो डैंसिन की और बड़ा चला आ रहा है तो फिर वो कहता है कि हातों में हत्यार लो और दुस्मन से टक्रा जाओ, मैंकबित, जाओ जो कुछ भी वे कहा रहा है, अगर उससे सच मुछ देखा है, तो फिर उससे चिप कर कहा दूर बाग सकते हो फिर यहां मैल में किस के लिए बैठे हो यानि कि वो अपने आप से कह रहा है कि अगर ऐसा सच है वाकि में ऐसा हो गया है तो फिर मैं यहां क्यों बैठा हूँ फिर तो मैं कुछ नहीं कर सकता हूँ तो ठीक है फिर मैं अहत्यार नूँ और जाकर दुसमन से टकड़ा जाओंगा जो कुछ भी वो कह रहा है अगर वो सच मुछ है तो फिर मैं तो उसे चिपकर कहीं जाई नहीं सकता फिर वो कहता है कि मैं तो अब इस लाइफ से ना पूरी तरह ठक गया हूँ मैं पूरी तरह जो हूँ उप गया हूँ और मैं यह चाहता हूँ कि अब जो पूरी दुनिया है एक साथ तूट कर भिखड़ जाए परले आ जाए फिर कहता घत्रे की घंटी बजा दो हवा जोर से तुफान ही हो जाओ बहार आ जाओ परले की आग हम वीरो की तरह कवच पहन कर सामना करेंगे और यहाँ पर वो चला जाते है यहाँ पर जो है एक्ट फाइव का सीन फाइव भी खतम होता है सीन सिक्स स्टार्ट होता है सीन सिक्स में हम देखते हैं एक प्लेन बिफोर दा कैसल यान की कैसल से पहले जो है एक मैदान है डंसिनेन का वहाँ पर तक जो है अब जो पेड़ लेकर आ रहे थे वो वहाँ पर आ चुके है नकारों के आवाज आ रही है जंडे फैर रहे है मैलकॉम है ओल्ड सिवोर्ड, मैकडव, उनकी सेनाई पेड़ की डालिया लेकर परवेश वहाँ पर करती है मैलकॉम कहता है कि अब तो हम राजमेल के बहुत निकट पहुँच गए है अब सामने लगे हुए इन डालियों के परदों को गिरा दो मतलत जो पेड़ तुम ले रहे हैं उनको अब हटा दो और अपनी पूरी ताकत के साथ सामने आ जाओ सिवोर कहता है कि रात को मैकबद की सेना से हमारा सामना है यदि हमने उन्हें रन मूवी से भगा नहीं दिया ना तो हम परण करते हैं कि हम जीवी तरह कर वापस नहीं जाएंगे मैकड़ कहता है कि ठीक है फिर जितने भी ट्रमपेट्स है सब को बजा दो और जो विगल को जो है बहुत जो जो बजा दो जिससे सब को पता चल जाए और यहाँ पर जो है सीन सिक्स भी खताम होता है सीन सिक्स जो है बहुत छोटा सा है पस इसमें हमें यह पता चला कि अब बेटल एक्चुल में शुरू हो गया है शुरू होने वाला है मतब शुरू ही हो गया एक तरह से एक्ट सैवन सेम एनवादर पार्ट अप्लेण प्लेण का जो दूसरा पार्ट है वहाँ पर है रन भूमी दिखाते हैं मैक्बेट वहाँ पर आता है मैक्बेट कहता है कि उन्होंने तो मुझे चारो तरब से इस तरह गेर लिया है मानो किसी खूटे से बांद दिया हो और सब तरब दुस्मन है मैं कहीं भाग भी तो नहीं सकता लेकिन मैं भागो क्यूं मैं मुझे क्यों भागना चाहिए मुझे तो मतलब अभी जो लास्ट प्रोफेसी थी विचिस की कि मैक्बेट को कोई ऐसा इंसान नहीं मार सकता जो अपनी मा की कोक से जन्मा हो तो वह कहता है कि मुझे तो डढ़ना ही नहीं चाहिए कोन मेरा क्या बिगाड सकता है क्योंकि केवल ऐसा इंसान तो मुझे मार सकता है जो अपनी मा की कोक से नहीं जन्मा हो और ऐसा तो कोई है ही नहीं तब ही जो है वहाँ पर यंग सीवर्ड आता है यानि कि छोटा जो सीवर्ड है नव्यूक सीवर्ड सीवर्ड का जो बेटा है तो यूवक सीवर्ड जो है यंग सीवर्ड पूसा है कि तुमारा नाम क्या है तो मैकबेत कहता है कि हमारा नाम डर जाएगा तू सुन कर उसे तो यूवकसिवर्ट कहता है कि कभी नहीं नरक्के दैत्यों के से भहानक से भहानक नाम से अपनों को क्यों होना पुकार मैं कभी डर ही नहीं सकता बता क्या तेरा नाम है तो मगबेत कहता है ठीक है तुझे इतनी सुनने की उथकता हो रहे तो सुन मेरा नाम मगबेत है तो यूवक सिवाट कहता है कि ओ सेतान इससे भी अधिक घ्रिणित नाम नाम को नहीं सुना सकता था मुतलने है कि यह कहो कि इस से दिक ड्राने वाला नाम नहीं सुन सकता था तो यूवक सिवर्ट कहता है कि जूट बोलता है तू तो अत्याचारी है मैं अपने तलवार की धार पर जो कुछ भी तू कह रहा है ना उसे अब भी जूट साबित करता हूं और वे दोनों लड़ते हैं लेकिन यहापर जो नवियुक सिवर्ट था वो मारा जाता है मैकबेथ जा तू औरत की कोक से जन्मा था ना जो भी औरत की आवाज आई है यहाँ इधर देख यानि को मैल वो मतलों मैकबेथ को बुकार रहा है वो कहता है कि ओ टायरेंट अपना चहरा तो दिखा और अगर तू मेरे तलवार के अलावा किसी दूसरे के हाथों मारा गया ना तो मेरी इस्तरी और मेरे जो नन्ने से बच्चों की प्र कर जो है मेरे तलवार तुझे हमेसे के लिए जमीन पर सुला देगी तो और फिर जो है कायरो की तरह बिना कोई वीर्दा का काम की वापस मियान में चली जाएगी यानि कि मेरे तलवार किसी और के उपर नहीं उठेगी यह तलवार जो है सिर्प तुम्हारी उपर उठेगी फिर जो है रन की आवाज ही आ रही है मैलकॉम और ओल्ड सिवर्ड आता है ओल्ड सिवर्ड कहता है कि धर से आईये और बिना किसी तरह के विरोध ये यूद के जो है राजमेल हमारे आतों में आ गया है उस अत्याचारे की जो परजा के लोग है वो दोनों तरफ से लड़ रहे हैं आपके सरदार थेन भी जो है बादूरे के साथ जो है लड़ रहे हैं आज की विज़े हमारे ही पक्ष में गोसित हो चुकी है बस अब बहुत थोड़ा ही काम करना पाकी है मैलकॉम हमारे दुस्मन भी तो ऐसे मिले हैं जो उल्टे हम से ही मिलकर हमारी ओर से लड़ रहे है यानि कि वो कहता है कि जो मैकबेट की सेनती वो तो हमारे साथ ही हो गई सिवर कहता है कि आई समराट राजमेल में परवेस कीजिए जाते हैं यूद की चितकार जो है चल रही है यानि कि यूद की आवाजे आ रही है और यहाँ पर जो है सीन खतम होता है Now Act 5, Scene 8 Scene 8 स्टार्ट होता है Same part, another part of plane और मैकबेट दुबारा आता है मैकबेट मैकबेट कहता है कि Why should I play the Roman fool and die on my ovens world कि अपने ही तलवार से अपने आपको मार कर मैं क्यों रोम के मुक्सा काम करूँ जब तक मुझे एक भी दुस्माद जीवी दिखाए देगा तक तक मैं उन पर आग बर्साओंगा फिर मैकबेट भी महाँ आ जाता है मैकबेट कहता है कि टर्ण हेल हाउंड टर्ण यानि कि उसको हेल हाउंड कोता है तो मैकबेट कहता है कि ओ तु सिर्फ मेरी रजड़ों के सामने आने से तू ही बचा रहे गया है आजा तू भी सामने आजा वैसे ही तेरे परिवार के खून से तो पहले ही मेरा जी भर गया तो मैकडव कहता है कि इसका जवाब मैं कुछ नहीं दूँगा दूस्ट मेरी तलवार जो है न वो इसका जवाब देगी तो मैकबित कहता है कि वापस में अपने लड़ते हैं मैकबित कहता है कि तू तो अपने बेकार में अपने ताकत गवारा है तू तलवार से मुझे उतनी ही आसानी से धराइसा ही कर सकता था जितनी आसानी से तू इस तलवार को तलवार से हवा को कार सकता है पर अब क्या कर सकता है तू अपनी तलवार को उसके सिर्परमार जहां इसका कुछ असर हो मेरा जीवन तो जादू की कारण सुरक्षित है और अगर तुने नहीं सुना ना तो सुन औरत के कोक से जन्मा कोई भी आद्वी मुझे कभी मार ही नहीं सकता तो मैगड़ कहता है अच्छा ये बात है छोड़ दे तू भरोसा अपने इस जादू का और जि कि मुझे तो काटकर निकाला गया था मैगड़ जो है यहाँ पर सुनकर थोड़ा सा डर से जाता है तो मैगड़ कहता है कि धिकार है तेरी उस जीव पर जो मुझे ऐसी बाते कर रही है और हमारे दिल की हिमत तो कुछ गिर गई है तो गदार है ऐसे गदार दोस्त का जो हमे कहता है कि तो फिर कायर आत्म समर्पन कर दे मेरे सामने और फिर दूसरे लोगों को जो है तेरे काले चाहरे का तमासा देखने दे हम तुझे किसी बहुत बड़े खोनी कहा दे कि तरह खंबे से लटका देंगे और उस पर लिख देंगे देखो एक जो है टायरेंट और कर जुक जाओं नहीं ऐसा तो कभी होई नहीं सकता कि कभी भी लोग जो है मेरे जीवन पर थूकने लगे मैं कभी भी ऐसा उन्हें मुका ही नहीं दूगा कि वो मुझे दिकार है चाहे वर्णम ववन उठा हुआ दंसिनन की ओर चला रहा है और तू भी औरत की कोक से नहीं जन्वा है फिर भी मैं अपनी अंदिम सास तक लड़ूँगा अपनी इस जाह से मैं अपनी सरीर की रक्सा करूँगा आओ मार मुझे मैं टेफ मार दिकार है उसे जो हमसे पहले यह कहे कि बस अब नहीं दोनों आपस में लड़ रहे हैं यूद की चितकार जो है सुनाई दे रही है इधर बाजे बचते हैं और विजय प्राप्त करके जो हैरन भूमी से वापस लोट रहे हैं मैलकॉम व्रत सिवर्ड प्रोस लैन्योक्स एंजिस कैथिन्स और मैटियत अन्ने सैनिक जो है नकारों की आवाज और जंडों के साथ परवेश करते हैं वो आपस में बाते पिछुडना ही पड़ता है स्वामी लेकिन फिर भी जितने जीवित बच रहे हैं उन्हें देखकर ही मुझे आश्चर यह हो रहा है कि हमने कितने कम सैक्रिफाइस किये हैं यानि कितने कम लोगों के बलिदान पर ही हमने विजय प्राप्त कर ली मैलकॉम कहता है कि हाँ वो वीर युद्धा की तरह लड़ता रहा और जब तक सतुर के हरदया तक अपने पूरुस का सबक सिक्का नहीं जमा दिया तब तक वैं हटा नहीं और वो जो है एक सच्चे वीर की तरह संसार से गया है तो शिवर कहता है कि क्या वैस संसार में नहीं है तो रोज कहता है हाँ स कि छाती पर हुए थे या पीट पर तो रोज कहता है कि छाती पर हुए थे चिवड कहता है कि तो फिर मुझे कोई दुक नहीं है वैं इस वर के पास पहुंच गया है यदि जितने मेरे सरीर में बाल है उतने भी मेरे पुत्र होते तो इससे अधिक गोरफ साले मृत्यू मैं उनके लिए कोई नहीं समझता तो फिर वेशन साल को छोड़ कर चला गया मैलकुम कहता है कि बस इतना नहीं सेना पती उस वीर की दुगदाई मृत्यू पर मैं अभी और आसुबा हूँगा सिवोड कहता है कि नहीं स्वामी अब उसके लिए तुम्हें शोक नहीं करना बस इतने का ही वे अधिकारी है वे सब ये कह रहे हैं कि एक वी रियूदा की तरह रन भूमे में गिरा है वे तो प्रकृति का सारा रन उसे चुका दिया इसलिए आप तो यहीं प्राता कीजिए कि इस वर सुदा उसे अपने पास रखे अब कोई दूसरी अच्छी खबर आते हुए मालूम होती है मैकड़फ जो है मैकबित का कटा हुआ सर लेकर आता है वहापर और मैकड़फ कहता है कि बधाई हो समराट और आज से जो है आप स्कोट लेंड के समराट है स्वामी देखते नहीं कि यह दुराचारी का सिर है जिसने अपने राज़जों को हड़प पता आप कोई डर नहीं चारो और आचादी है वाजे बजने लगते है मैलकॉम कहता है कि हमारे थेन और साथियों हम आप लोगों के हरदय से बहुत आबारी है और चाहते हैं कि सिक्री सिक्र आप लोगों का रिंच चुकाए अब से हम आपको अर्ड बनाते है यह पहला ही अफसर है जबकि स्कॉट लैंड में कोई इस पत से समानित हुआ हो आप बताईए कि आगे क्या क्या करना होगा सला दीजिए कि अब जो हम इस नए युकाप प्रारम कैसे करें जैसे ही जो हमारे साथी उस चंगुल से छुटकर विदेश चले गए थे उन्हें वापस बुलाएं और फिर इन मरे हुए जो यह निर्देश साथी थे और उसकी जो महारानी जो थी उसको क्या उसको जो है उस पिचाशनी को पकड़कर सामने लाएं क्या क्या हम करें क्यान सन्हें करेंगे और हम जो है आप लोगों को लिशTH मेरे धन्यवाद देते हैं और फिर परतेय को अलग अलग हम दन्यवाद देते हैं हम्हें विश्vaस है कि आप सभे अलगे लाज्य dbiskk करने अवश्य आएंगे हम इसके लिए आप सभी कोरे मंत्रित करते हैं और यहापर जो है यह प्लेग खतम हो जाता है यह एक्ट खतम हो जाता है और यह प्लेग खतम हो जाता है